नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut की इस लाइव क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अमित और मैं हूं आपका सामाजिक विज्ञान का अध्यापक। तो बच्चा पार्टी, आज की इस क्लास की हम बात करें तो आज हम एक बहुत ही प्यारा सा चैप्टर जो है, एक बहुत ही प्यारा सा अध्याय जो है वो शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है चुनावी राजनीति, the electoral politics. इसे इंग्लिश में हम बोलते हैं। वन शॉट होने वाला है, थोड़ा सा लंबा जाएगा, लेकिन इतनी मैं गारंटी देता हूं इसमें हम जो है डिटेल में एक एक चीज को जो है कवर करने वाले हैं। फटाफट से आ जाइए और फटाफट से आके जो है इस क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। हेलो बेटा, good evening, good evening, good evening everyone. और जितने भी बच्चे मेरे को देख रहे हैं सबसे मैं बोलूंगा इस क्लास को जितना हो सके उतना शेयर कर लीजिए। कोई भी बच्चा अगर नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए, अरे बेटा आगे आगे बिल्कुल आगे हम, और ये जो चैप्टर है हम डिटेल में करेंगे कवर, पूरा डिटेल में जो है इस चैप्टर के बारे में जो है हम पढ़ने वाले हैं। तो आपको स्टार्टिंग से लेके एंड तक है ना, शुरुआत से लेके एंड तक जो है क्या करना है, हमारे साथ बने रहना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की हम बात करें तो उसके लिए जो है ये चैप्टर जो है बहुत ज्यादा ही महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। चलिए चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और यहां पर हम बात करेंगे चुनावी राजनीति के बारे में। भैया राजनीति है, राजनीति के चक्कर में भैया बहुत सारी चीजें हो जाती हैं। आपने सुना होगा राजनीति के चक्कर में भाई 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 की लड़ाई हो गई, परिवार में लड़ाई हो गई, है ना, ऑफिस में जो काम कर रहे होते हैं वहां पर राजनीति होती है। राजनीति जो है आपको हर जगह जो है देखने को मिलेगी। ये जो राजनीति है भाई, ये बहुत सारे लोगों में जो है लड़ाई करवा देती है भैया, दोस्तियां तोड़वा देती है, परिवार में लड़ाई करवा देती है भैया। ये राजनीति पता नहीं क्या क्या करवा देती है। तो इस राजनीति के बारे में हम बात करेंगे, एक ऐसी राजनीति जो चुनाव से संबंधित है। हम किससे संबंधित है भाई? चुनाव से, है ना। तो ये जो सारी चीजें हैं भाई, ये हम करने वाले हैं, है ना। जल्दी से होता हाँ या ना। तो भैया पहले चैप्टर की हम बात करें, इसमें आपने पढ़ा था लोकतंत्र के बारे में भाई, है ना। लोकतंत्र के बारे में जो है आपने डिटेल में बात की थी। और लोकतंत्र में क्या था भाई, आपने देखा था कि हमारा जो लीडर होता है, हमारा जो जो हमारा लीडर है, जो हमारा नेता है, वो हम चुनते हैं। और चुनते कैसे हैं भाई, उसे मत देके, उसे वोट देके जो है हम उसे जिताकर भेजते हैं कि जाओ भाई, तुम कहां जाओगे, तुम संसद में जाके, तुम पार्लियामेंट में जाओगे और यहां पर क्या करोगे, यहां पर जो है तुम हमारे बिहाफ पर जो है, हमारे लिए जो है क्या करोगे, तुम पूरे देश में क्या करोगे, कानून बनाओगे, रूल करोगे तुम, है ना, तुम राज करोगे हमारे बिहाफ पर, हम तुम्हें चुनकर भेज रहे हैं, ये तो बात पता होगी तुम्हें। तो इसी से संबंधित जो है यहां पर हम पूरे चैप्टर को जो है कवर करने वाले हैं। इसमें हम बेसिकली क्या पढ़ेंगे, इसमें हम चुनाव से संबंधित जो भी चीजें हैं उन उनसे जो है संबंधित जो भी चीजें, एक एक चीज जो है वो हम जो है बात करने वाले उसके बारे में, ठीक है। उसके बारे में जो हम डिटेल में जानेंगे, डिटेल में समझेंगे। जल्दी से बताओ हाँ या ना, क्लियर है या नहीं है, ठीक है। अच्छा बेटा, thank you बेटा, क्वीन ऑफ हार्ट बेटा, thank you so much. चलिए चलिए ठीक है। तो ये ये चुनावी राजनीति है, तो हम इस वजह से इसका जो इसका जो आ, मैं इमेज लेके आया हूं बिल्कुल मिलती जुलती है, ठीक है। चुनाव चुनाव में राजनीति होती है, ये प्रतिस्पर्धा होती है। अब ऐसे तो नहीं लड़ते, लेकिन हाँ फिर भी चुनाव में जो है प्रतिस्पर्धा होती है, अलग अलग दल होते हैं, इनके बीच में प्रतिस्पर्धा होती है। चलिए तो यह बिना किसी देरी के जो है इस चैप्टर को हम शुरू करते हैं। बहुत ही प्यारा चैप्टर है ये, डिटेल में सुनना, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले एक चीज की बात कर लेते हैं। किस चीज की सर बात कर रहे हो आप, किस चीज की जो है आप बात कर रहे हो, किसके बारे में जो है बात करनी है, तो थोड़ा सा हम जो एक राजनीतिक संरचना है हमारे देश की, उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो आपको पता होगा भैया, है ना, ये हमारा पूरे देश है, मान के चलिए हमारा पूरा देश है, है ना, और इस देश में क्या है भाई, अलग अलग जो है राज्य है, है ना, इस देश में क्या है, अलग अलग राज्य है। और इन अलग अलग राज्यों में क्या है भाई, इन अलग अलग राज्यों में अलग अलग आपको जो है यहां पर इनके अंदर जो है अलग अलग जिले जिला और छोटे मोटे जो गांव हैं, है ना, छोटे मोटे कस्बे जो हैं वो देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और हम बात करें हमारे देश की तो चुनाव दो स्तर पर होते हैं, जैसे, है ना, एक तो केंद्र स्तर पर होते हैं, केंद्र, वैसे तीन स्तर पर होते हैं, केंद्र हो, हो गया और हमारे राज्य हो गए, और हम बात कर लेते हैं भैया हमारे जो जो हमारी स्थानीय सरकार है, स्थानीय लेवल पर, स्थानीय, ठीक है। तो ये हम बात करें चुनाव की तो वो केंद्र स्तर पर होते हैं। थोड़ी सी बेसिक चीजें बता रहा हूं, ध्यान से सुनना, ज्यादा जो है बिल्कुल चिल करने की जरूरत है, ज्यादा जो है लोड लेने की जरूरत है ही नहीं बिल्कुल, है ना, बिल्कुल आराम आराम से जो है पढ़ना है और बहुत लंबा जाएगा ये चैप्टर, तो भैया थोड़ा सा मतलब ध्यान रहे कि भैया ऐसा ना हो कि आधे घंटे बाद बोर होने लगो, बहुत ही अच्छे से जो है चैप्टर पढ़ाने वाला हूं मैं, तो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक रुकना है और थोड़ा सा संयम रखना है, ठीक है। चलिए, तो भैया केंद्र स्तर पर चुनाव होते हैं और राज्य स्तर पर चुनाव होते हैं और स्थानीय स्तर पर चुनाव होते हैं, ये तो सुना होगा आपने। जैसे हम बात करेंगे केंद्र स्तर पर, तो केंद्र स्तर पर आपको बोला जाता है लोकसभा के चुनाव, है ना। यहां पर क्या होती है भैया, यहां पर लोकसभा, लोकसभा है ना, लोकसभा के जो है चुनाव होते हैं भैया, है ना। और केंद्र पर किस पे होते हैं, राज्यसभा के चुनाव होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा, है ना। अगर मैं बात करूं राज्य स्तर पर तो यहां पर के, किसके होते हैं भाई, विधानमंडल के, विधान मंडल, जिसमें क्या आता है भाई, विधानसभा, विधान सभा और विधान परिषद, विधानसभा और विधान परिषद आती है इसमें, ठीक है। और हम स्थानीय सरकार की बात करें तो यहां पर पहले तो भाई पंचायत के होते हैं, पंचायत, और दूसरे यहां पे जो है जो आप बोल सकते हो जहां पर जो पार्षद वाले, पार्षद लोगों के जो नगरीय चुनाव जो होते हैं ना, शहरी चुनाव या फिर नगरीय चुनाव बोल दो, शहरी या फिर नगरीय चुनाव, नगरीय चुनाव, है ना। तो हमने क्या देखा भैया, ये चीज तो आपको बेसिक है, बहुत ही बेसिक चीज है ये। क्या बेसिक चीज है ये, तो यहां पर समझने की थोड़ी कोशिश करो कि यहां पर हम भारत की बात करें, भारत एक कैसा भाई, भारत एक संघीय देश है जहां पर अलग अलग स्तर पर जो है यहां पर चुनाव होते हैं, ठीक है। जैसे हम बात करें केंद्र की तो केंद्र में चुनाव होंगे, है ना, जिसको हम जो है लोकसभा के चुनाव बोल देते हैं, और यहां पर राज्यसभा के भी चुनाव होते हैं। हम बात करें भैया राज्य राज्य के स्तर की बात करें तो यहां पर विधानसभा होती है और विधान परिषद होती है। विधानसभा की हम बात करें तो विधानसभा की हम बात कर रहे हैं, यहां पर क्या होता है विधानसभा में, यहां पर जो आप लोग चुनकर भेज रहे हो ये कौन है भाई, ये एमएलए हैं, विधायक हैं। और जहां पर आप लोकसभा में लोग जिनको चुनकर भेज रहे हो, लोकसभा में जिन लोगों को आप चुनकर भेज रहे हो ये कौन है, तो ये ये एमपीज बनते हैं, है ना। अरे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भाई, सांसद इन्हें बोला जाता है, सांसद के आपके क्षेत्र से कौन सांसद चुन के गया है, ये आपने बहुत बारी सुना होगा कि आपके क्षेत्र से कौन विधायक चुन के गया है।
तो अगर मैं केंद्र स्तर की बात करूं तो यहां पर जो है लोकसभा के जो चुनाव होते हैं कौन देती है भाई? ये जनता देती है। और एक चीज याद रखना, अभी जो है ना ये राज्यसभा और विधान परिषद ये थोड़ा छोड़ दो, इसको जो है अभी तक अभी थोड़ा इग्नोर करो, क्योंकि यहां पर जो है ये ये जो राज्यसभा के चुनाव होते हैं या फिर विधान परिषद के जो चुनाव होते हैं जनता नहीं देती है ना। और अभी राष्ट्रपति है ना, यहां पर आप केंद्र के एक राष्ट्रपति का भी बहुत बड़ा रोल है, राष्ट्रपति का, है ना, जो हमारी राष्ट्रपति होती है, ये राष्ट्रपति जो होता है भाई इसका भी बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। तो अभी यहां पर इतना समझो, सिर्फ क्या समझना है कि भैया एक लोकतांत्रिक सरकार है, उसके भैया तीन बहुत ही अभिन्न अंग हैं। कौन से अंग है भाई? एक तो हमारा विधायिका है, एक हमारी कार्यपालिका है और एक हमारी जुडिशरी यानी कि हमारी न्यायपालिका। भाई हमारा अगर बात करें विधायिका की, तो विधायिका में कौन होता है भाई? तो विधायिका में हमारा जो लोकसभा है, राज्यसभा ही आ जाते हैं, है ना। और यहां पर हम बात करें अगर राज्य के स्तर की हम बात करें तो इसमें विधानसभा आ जाती है, है ना, विधानसभा और विधान परिषद। और अगर मैं बात करूं किसकी, कार्यपालिका की, तो कार्यपालिका में जो सरकार बनी है, जिसकी सरकार बनी है, जिसकी सरकार आपने बनाई है, जिसने सबसे ज्यादा जो है सीट्स जीती हैं, वो क्या बनाती है भाई? वो जो है भाई अपनी सरकार बनाती है। तो कार्यपालिका में कौन आता है? तो कार्यपालिका की हम बात करें तो उसमें जो सरकार जीतती है वही सरकार बनाती है अपनी, है ना, और वही होते हैं यानी कि प्रधानमंत्री और उनके जो मंत्री परिषद है वो कार्यपालिका का हिस्सा हो जाएंगे। तो जैसे हम अभी की बात करें तो अभी जो है हमारी कार्यपालिका का हिस्सा कौन है? तो नरेंद्र मोदी और उनके जो मंत्री परिषद है भैया जो भी हैं, ये अमित शाह हो गए, राजनाथ सिंह हो गए, डॉक्टर एस जयशंकर प्रसाद हो गए, तो ये सब क्या है भाई? ये सब जो है हमारे आप बोलते तो कैबिनेट है, उनकी जो हमारे प्रधानमंत्री है उनकी कैबिनेट में मंत्री हैं ये लोग, और ये जो है कार्यपालिका यानी कि इनका काम है कि जितने भी कानून बनने हैं उनको लागू करवाना। देश में जो भी चल रहा है भाई, है ना, जो भी प्रशासनिक क्रियाएं हो रही हैं, एग्जीक्यूटिव की जो भी चीजें हो रही हैं, वो किसका काम है भाई? वो काम है हमारी कार्यपालिका का, एग्जीक्यूटिव का, इसे इंग्लिश में एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। अब मान के चलो इन्हें जो है, जैसे मान के चलो कोई भी कानून बना, वो किसने बनाया? वो विधायिका ने बनाया। विधायिका में कौन आता है भैया? तो इसमें आता है भैया हमारा राज्यसभा, लोकसभा, इसमें जो भी मेंबर है, है ना। अब हम बात करेंगे कार्यपालिका की। कार्यपालिका में कौन आता है? कार्यपालिका में हमारे मोदी जी आ जाएंगे और उनके जो मंत्री परिषद है वो आ जाएंगे। अभी की हम बात करें फिलहाल की, है ना, बात की नहीं पता, अभी जो है यही है। और अगर हम न्यायपालिका की बात करें तो ये जो कानून बनाता है और जो कानून लागू करवाता है, उसके बाद ऐसे भी कुछ लोग होंगे जो उन कानूनों को नहीं मानेंगे, उनका उल्लंघन करेंगे, तो उसके लिए कौन है? वो चाहे सरकार ही क्यों ना हो, सरकार भी हो सकती है, तो वो आ जाएगा किसमें? न्यायपालिका में। न्यायपालिका में आएगा। न्यायपालिका का काम क्या है कि न्याय देना, यानी कि जो कानून बने हैं उनको अगर कोई लागू नहीं कर रहा तो उस पर न्याय कौन देगा? तो हमारी न्यायपालिका देगी। इतनी चीज समझ में आई? चलिए अब यहां पे होता क्या है, यहां पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अगर हम बात करें लोकसभा की, लोकसभा में कितनी सीटें होती हैं तो याद रखना अभी के लिए जो है वैसे तो 545 सीट है, है ना, लेकिन जो दो सीट थी वो किसके लिए थी? एंग्लो इंडियंस की थी, तो इसे जो है खत्म कर दिया गया है। लेकिन इन दो दो सीटों बची हुई जो दो सीटें हैं इस पर अभी निर्णय हुआ नहीं है, तो आप मान के चलो कि 543 सीटें होती हैं, है ना, 543 सीटें लोकसभा में है। अब इन 543 में जो सबसे ज्यादा सीटें जीतेगा, यानी कि जो 275 से ऊपर या 74 से ऊपर जो है सीटें जीतेगा, वो क्या बनाएगा भाई? वो अपनी जो है सरकार बनाएगा। जैसे अभी की हम बात करें तो नरेंद्र मोदी सरकार के पास कितनी सीटें हैं? 300 से ऊपर सीटें हैं, तो भैया वो अभी बहुमत में है। यानी कि एक बात बताओ भैया कि भाई सरकार कौन बनाएगा जिसके पास सबसे ज्यादा सीटें होंगी। मान के चलो किसी के पास 300 सीटें हैं, मान के चलो आज के टाइम पर बीजेपी के पास 300 सीटें हैं, लेकिन भैया बची हुई कितनी सीटें हैं? बची हुई जो दो सौ तैतालीस जो सीटें हैं उस पर तो अलग दूसरे भाई दूसरे सांसद होंगे ना भाई, जो तुम जो बीजेपी की नहीं है। समझ में आया या नहीं आया? भैया इनको भी तो लोगों ने चुनकर ही भेजा है। वो बात अलग है कि भाई ये लोग जो है अपनी सरकार नहीं बना पाए हैं। तो यहां पर थोड़ा समझने की कोशिश करो कि भैया जो कार्यपालिका है, कार्यपालिका में सिर्फ कौन होगा? तो भैया नरेंद्र मोदी, जिनको भैया चुना गया, जो जीते हैं, जिन्होंने सबसे ज्यादा सीटें जीती हैं, नरेंद्र मोदी होंगे। लेकिन अगर वही मैं बात करूं लेजिस्लेचर की, विधायिका की बात करूं, तो इसमें जो है ये भी आएंगे और ये भी आएंगे, यानी कि जो हारे हैं जो जीते हैं ये दोनों आएंगे। अरे भैया इनने भी तो सीटें जीती हैं, अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र से ये भी तो चुनकर आ रहे हैं। वो अलग बात है भैया कि क्या नहीं कर पाए, ये जो है पचास परसेंट से ऊपर सीटें जीत नहीं पाए, तो इस वजह से क्या हुआ भाई, इस वजह से जो है ये विपक्षी दल में आते हैं। समझ में आ गया? इतना क्लियर हुआ या नहीं हुआ? फटाफट से बताओ, हाँ या ना, जल्दी से बोलो और लाइक करते रहिएगा। हाँ या ना, क्लियर है या नहीं है? जल्दी से बोलो, इतना समझ में आया या नहीं आया? बहुत ही बेसिक से पढ़ा रहा हूं मैं आपको, क्लियर है? चलिए बहुत अच्छी बात है, है ना। अब यहां पर समझने की कोशिश करो तो ये तो हो गई केंद्र की बात, केंद्र सरकार की बात हो गई। यहां पर क्या भाई, लोकसभा है। राज्यसभा की बात हम नहीं करेंगे भाई, राज्यसभा का जो प्रतिनिधित्व करता है वो जनता नहीं करती, आम जनता नहीं करती, उनको जो है राज्यसभा के लोग जो है चुनकर, जो हमारे विधानसभा के लोग जो है वो चुनकर भेजते हैं। तो अभी हम राज्यसभा की बात नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे सर? क्योंकि हम बात कर रहे हैं चुनावी राजनीति के बारे में, और यहां पर राज्यसभा के जो चुनाव होते हैं वो क्या से होते हैं? वो अप्रत्यक्ष रूप से होते हैं, इनडायरेक्टली होते हैं, जनता नहीं चुनती इन्हें, तो इसकी हम बात नहीं करेंगे राज्यसभा की। लेकिन ये केंद्र का एक, ये आप बोल सकते हो हमारे जो केंद्र सरकार है उसका एक अभिन्न अंग है, ठीक है। लेकिन इसकी बात हम आगे आप क्लासेस में करोगे, लेकिन अभी नहीं करेंगे, अभी सिर्फ हम जो है लोकसभा की बात करेंगे। अब आ जाओ राज्य पे। भैया राज्य में क्या है भाई? अरे राज्य में ये आपके मुख्यमंत्री होते हैं ना, आपके मुख्यमंत्री होते हैं। जैसे आप अठारह अठारह साल से ऊपर के हो जाओगे तो आप दो बारी चुनाव दोगे, दो चुनाव दो, दो चुनाव में आप भाग दोगे, दो नहीं सॉरी सॉरी तीन चुनाव में। या तो आप किसी गांव से बिलोंग करते हो या किसी शहर से बिलोंग करते हो, तो आप अपने गांव में अपने जो पंच होता है, सरपंच होते हैं, उन्हें चुनते हो, है ना। इसमें होते हैं वार्ड्स होते हैं, वार्ड्स में आपका जो गांव होता है बहुत बड़े गांव, तो अलग अलग वार्ड्स में जो है विभाजित हो जाते हैं। इन वार्ड्स में जो है पंच निकलता है और एक पूरे गांव का एक सरपंच भी होता है, तो उसको कौन चुनेगा? तो आप चुनोगे अगर किसी गांव से हो तो। अगर मान के चलो शहर से हो तो यहां पर पार्षद जी होते हैं, इन्हें चुनते हो आप, ठीक है। अगर हम पूरे स्टेट की बात करें, पूरे राज्य की बात करें, तो यहां पर कौन चुनते हो आप, किसे चुनते हो आप? तो इसे आप अपने मुख्यमंत्री को चुनते हो, है ना। और अगर हम पूरे केंद्र की बात करें तो आप किसको चुनते हो? तो अपने जो है प्रधानमंत्री को चुनते हो। बस ऐसे ही होता है। तो आप तीन चुनाव में जो है भाग लेते हो, ठीक है। अच्छा अब आते हैं राज्य पे। तो राज्य की हम बात करें तो विधानसभा इसमें होती है ना, विधानमंडल होता है। इसमें क्या होता है भाई? विधानमंडल बोलते हैं इसे हम, है ना, इसे विधानमंडल बोलते हैं। इसमें जो है विधानसभा आती है हमारी और विधान परिषद आती है। अब मैं विधानसभा की हम बात करें, विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं इसे इंग्लिश में, इसकी हम बात करें तो ये जो है हर स्टेट में होती है, हर स्टेट में, यानी कि यहां पर जो लोग चुनकर आए हैं उसे लोगों ने चुनकर भेजा है। और विधान परिषद की हम बात करें तो ये सिर्फ कितने कितने स्टेट्स में, ये सिर्फ जो है छह राज्यों में है। विधान परिषद की हम बात करें, जैसे हम बात करें राज्यसभा, यहां जैसे यहां पर दो स्तर है ना, दो स्तर है यहां पर, इसे हम इंग्लिश में बोलते हैं बाइकैमरलिज्म। जैसे दो स्तर है इसके, एक राज्यसभा और एक लोकसभा।
ठीक है, वैसे हम राज्यों की हम बात करें तो यहां पर भी दो होते हैं, एक तो भैया विधानसभा और एक विधान परिषद। लेकिन विधान परिषद की हम बात करें तो यह हर राज्य के पास नहीं है भाई, है ना। यहां पर राज्यों को ऑप्शन दिया गया है कि आप चाहो तो विधान परिषद रख सकते हो, ना चाहो तो मत रखो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां पर सिर्फ छह जो राज्य हैं, छह राज्य, उनके कोई नाम बता सकता है? तो मैं बताता हूं आपको। देखो यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो ये छह राज्यों के नाम जो है याद रखना। पहले सात थे, जम्मू कश्मीर भी आया करता था, लेकिन अब जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है तो वो अब नहीं आता। ठीक है, तो यहां पर याद रखना। तो यहां पर इसको भी हम नहीं पढ़ेंगे विधान परिषद को, हम किसको पढ़ेंगे? हम विधानसभा को पढ़ेंगे। विधानसभा में जो लोग आ रहे हैं वो कौन है भैया? तो यहां पर जो मुख्यमंत्री है, यहां पर जो जीतेगा भाई सेम सीन है, यहां पे केंद्र वाला ही सेम सीन है यहां पर। ये बहुत ही बेसिक से पढ़ा रहा हूं बेटा, याद कर लेना, आगे काम आएगा। ये आपके चैप्टर से रिलेटेड थोड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी जो है आपको समझने में जो है बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। ठीक है, तो केंद्र की हम बात करें तो केंद्र में कौन है भाई? केंद्र में जैसे हमने बताया कि लोकसभा है, इसमें चुनाव हो रहे हैं, यहां पे जो लोग जीत कर आएंगे उसे उन्हें हम एमपीज बोलते हैं, और जो है ना एमपीज बोलते हैं, और जिसके पास जो है पचास परसेंट से ज्यादा सीटें होंगी वो सरकार बनाएगा। सेम वैसे ही राज्यसभा में क्या होगा, राज्य में, राज्यसभा बोल जाता हूं सॉरी, राज्य में क्या होगा, जब राज्य में चुनाव होंगे तो आप जिसको वोट दोगे, जिसको जिताओगे आप, जिसके पास पचास परसेंट से ऊपर सीटें होंगी, वो कौन बनेगा? वो आपके राज्य का मुख्यमंत्री बन जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया? तो ये क्या होगा भाई, विधानसभा में जो भी लोग बैठे हुए हैं वो कौन क्या कहलाते हैं? वो एमएलएस कहलाते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, या फिर आप विधायक भी बोल सकते हो कि भैया हमारे चाचा जो हैं विधायक हैं। तो ये जो विधायक होते हैं कौन होते हैं? ये एमएलएस होते हैं। और ये जो सांसद होते हैं ये कौन होते हैं? ये एमपीज होते हैं। एमपीज कहां बैठता है? तो ये ये केंद्र वाला हिस्सा हो जाएगा, लोकसभा में बैठेगा। और ये ये जो हमारे एमएलएस होते हैं, जो हमारे विधायक होते हैं, कहां बैठते हैं? तो ये जो है राज्य स्तर पर ये विधानसभा में बैठते हैं। इतना क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ, समझ में आया या नहीं आया? समझ में आया नहीं आया? ये बहुत ही बेसिक पढ़ा रहा हूं मैं, अभी आगे अभी चैप्टर शुरू भी नहीं हुआ हमारा, अभी जो चैप्टर जो है वो शुरू भी नहीं हुआ है हमारा। यहां तक क्लियर है? क्लियर है? चलिए ये दोबारा से वीडियो देख लेना, नहीं हो मैंने बिल्कुल स्क्रैच से बताया है। ठीक है, चलिए, तो ऐसे जो है यहां पर चुनाव होते हैं हमारे। अब हम ये क्या पढ़ रहे हैं भाई, तो फिर से चैप्टर का नाम पढ़ो, चुनावी राजनीति। तो यहां पर अब राजनीति की बात कर रहे हैं भैया, राजनीति के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता भाई, पूरा देश क्या चलेगा बिना बिना राजनीति के जो है देश कैसे चल सकता है, है ना। तो हम इसमें जो है चुनावी राजनीति के बाद बारे में बात कर रहे हैं कि हम अपने लोगों को जो है चुनकर भेजते हैं, हम अपने प्रतिनिधियों को जो है चुनकर भेजते हैं, और वो क्या करते हैं भाई, वो हमारे देश पर जो है रूल करते हैं। ठीक है, चलिए चलिए तो हम अब जो है हम यहाँ यहाँ पे हम बात करते हैं। हाँ, विधानसभा जो है आपको सारे स्टेट्स में मिल जाएगी, और विधानसभा जो है दो हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उसमें भी मिल जाती है, इसका नाम है भैया पुडुचेरी और दिल्ली, हमारी जो राजधानी है, तो इसमें भी जो आपको विधानसभा देखने को मिल जाती है। बाकी जितने भी बचे हुए जो भी हमारे आप बोल सकते हो जो यूनियन टेरिटरीज हैं उनमें जो है यहाँ पर आप बोल सकते हो विधानसभा नहीं होती है। ठीक है, तो याद रखना बेसिक सी चीजें हैं। अब चलो अब बात कर लेते हैं, थोड़ी सी थ्योरी पढ़ लेते हैं, और यहां पर जो है आपका चैप्टर शुरू हुआ। अब आपको एक एक चीज जो है वो समझ में आएगी। ठीक है, ध्यान से पढ़ना। चलिए, चुनाव क्यों भाई? अब चुनाव यहां पर एक सवाल यह आता है कि ठीक है चुनाव सर होते क्यों हैं, क्यों होते हैं चुनाव, चुनाव का मतलब क्या है, क्यों हम क्यों करते हैं चुनाव? जरूरी है कि भाई बिना चुनाव के भी तो काम चल सकता है। तो एक बात बताओ भैया, फिर लोकतंत्र का मतलब ही क्या रह जाएगा?
लोकतंत्र का क्या मतलब रह जाएगा? अगर चुनाव ही नहीं होंगे तो यहां पर हम अपने प्रतिनिधियों को चुनेंगे कैसे? अगर भाई चुनाव नहीं हो रहे हैं किसी भी देश में तो फिर आप अपने प्रतिनिधियों को चुनोगे कैसे? चलिए मान लेते हैं, चलो एक तरीका ऐसा हो सकता है कि सब लोग मिलकर जो है एक साथ आए और निर्णय ले लें। लेकिन भैया हमारे देश में जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है, वो कितनी है? वो भैया 100 करोड़ से ऊपर की है, 140 करोड़ हो चुकी है। अब भैया सब इकट्ठे मिलेंगे क्या, कहां में बैठेंगे? 140 करोड़ के 140 करोड़ लोग आएंगे साथ में। मैं कहता हूं चलो इसमें 140 करोड़ में से मान के चलो 18 साल से ऊपर वाले 80 से 90 50 करोड़ होंगे, मान के चलो 18 साल से ऊपर वाले 50 से 80 करोड़ के बीच में होंगे, मान के चलो एक डेटा ले रहा हूं मैं। फिर ये सब बैठेंगे कहां पे भैया? यहां तो एक है भाई चुनाव नहीं होगा फिर क्या होगा? तो जो भी निर्णय लिया जाएगा सब मिलजुल के लेंगे। अब भाई मिलजुल के कितने लोग ले लेंगे? 10 लोग, 20 लोग, 100 लोग, 500, 1000, 2000, 3000। लेकिन भैया हमारे देश की जनसंख्या कितनी है? देश की जनसंख्या तो भैया 140 करोड़ के पार है, है ना। मान के चलो 80 करोड़ जो लोग हैं वो 18 साल से ऊपर के हैं, तो वो सारे 80 करोड़ लोग साथ में बैठेंगे क्या? फिर कैसे होगा? तो ये भी नहीं होगा। मान के चलो आपने बोल दिया कि चलो ठीक है, एक काम कर सकते हैं, जो लोग सबसे ज्यादा सीनियर है, बहुत सबसे ज्यादा होशियार है, जिनमें दिमाग है, जो पढ़े लिखे हैं, वो जो है निर्णय लेंगे। अब भैया आप ये डिसाइड कैसे करोगे कि भैया वो निर्णय लेंगे कैसे? आप ये किस तरह से निर्णय, मतलब वो जो आप बता, मतलब आपने बोला कि भैया चलो ठीक है, बहुत सारे लोग हैं जिन्हें बहुत दिमाग है, बहुत सारे लोग बहुत होशियार हैं, लेकिन आपको पता कैसे चलेगा वो लोग होशियार हैं? और मान के चलो आपको पता चल भी चल भी गया कि भैया एक जो है बहुत ही उम्रदराज है, भैया 100 साल से ऊपर उनकी उम्र है, है ना, अब वो जो कहेंगे वो सही होगा। तो ये क्या पता भैया वो जो 100 साल से ऊपर के जो व्यक्ति हैं जिन्हें आपने अपना नेता बनाया है, क्योंकि वो बहुत होशियार हैं, तो जरूरी है क्या वो सबके फेवरेट हो? अरे भैया बहुत सारे ऐसे लोग होंगे वो नहीं चाहते होंगे ये बने, वो चाहते होंगे और बने, तो इससे क्या होगा? इससे भी मसला नहीं होगा। तो भाई चुनाव क्यों होते हैं भाई? चुनाव से ये पता चलता है हमें कि भैया हम जो अपने लीडर को चूज करेंगे, भाई सबका जो है अपने चुनने का राइट है भाई, राइट टू चूज है ना, सबको जो है चुनाव करने का जो है अधिकार है। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि ये जो इंसान है ये हमारे बल्ले जाएगा और जाकर जो है क्या करेगा, अच्छे अच्छे नियम कानून बनाएगा और भैया विकास का काम करेगा। तो चुनाव इसलिए जो है जरूरी हो जाते हैं, है ना। अब सोच के देखिए चुनाव नहीं हो रहे हैं किसी भी देश में, तो यहां पर कैसे सरकार होगी? यहां पर फिर तो तानाशाही की सरकार होगी या फिर राजतंत्र होगा, है ना। तो यहां पर एक उदाहरण दिया गया है, हुआ क्या भाई, हरियाणा में जो है उन्नीस सौ सतासी के चुनाव हुए भाई, है ना, और देवीलाल जी जो थे, देवीलाल जी ने भाई एक कैंपेन चलाया अपना, है ना, और एक कैंपेन का नाम क्या था भाई, तो इस कैंपेन का नाम था, आप बोल सकते हो, इस कैंपेन का नाम इन्होंने रखा था, यहां पे लिखा होगा, हाँ, लोक शक्ति। भाई देवीलाल ने जो है यहां पर इन्होंने एक कैंपेन चलाया भाई, और यहां पर इस कैंपेन में उन्होंने बोला कि भैया देखो कांग्रेस जो थी, कांग्रेस ने कुछ करवाया नहीं, कांग्रेस ने तो कुछ करवाया नहीं, ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, मैं जब सत्ता में आ जाऊंगा, हरियाणा के थे भाई, है ना, अगर मैं देवीलाल जी की बात करूं तो सत्रह सौ उन्नीस सौ सत्तासी के जो चुनाव हुए थे इनमें जो है इन्होंने भाग लिया था, और उन्होंने क्या किया था भाई, एक पूरा अपना जो है जो घोषणा पत्र होता है ना, उसमें बहुत सारी बातें कही कि हम जब हम सरकार लाएंगे तो भैया हम किसानों के लोन माफ कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो इन्होंने क्या बोला भाई कि भैया कांग्रेस ने तो कुछ करवाया नहीं, तो एक बार हमें मौका दे दो। और इन्होंने अपने घोषणा पत्र में, घोषणा पत्र मतलब एक, एक काइंड ऑफ एक ऐसा घोषणा होती है कि आप जब चुनाव जीत जाओगे तो क्या क्या करवाओगे चुनाव जीतने के बाद, है ना। तो एक घोषणा पत्र होता है, इसे मैनिफेस्टो बोलते हैं। तो इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में बड़ी बातें कही कि भैया हम क्या करेंगे, हम हरियाणा में बहुत सारा विकास करवाएंगे। तो इन्होंने काइंड ऑफ एक ऐसा ही जो है बहुत सारे वादे किए, है ना। और होता क्या भाई, उस साल जो होता है भाई कांग्रेस की सरकार नहीं बन पाती और देवीलाल जी जो है जीत जाते हैं, है ना। तो यहां पर वही पूरी कहानी लिखी गई है, पढ़ो यहां पर। तो हरियाणा में उन्नीस सौ सतासी के चुनाव में जो है देवीलाल जी ने जो है क्या किया भाई, ये लोक शक्ति दल के थे, लोक शक्ति दल, इनका दल का नाम था लोक शक्ति, है ना। एक जनसभा को जो है संबोधित करने के लिए जो है करनाल पहुंचे। करनाल कहां पर है? तो भैया हरियाणा में ही है, ठीक है। चलिए, जनता उत्सुकता पूर्वक जो है देवीलाल का जो है यहां पर पहले ये पहले आप हरियाणा पंजाब एक ही थे ना, तो यहां पर आप बात करनाल में इन्होंने क्या किया भाई, करनाल में जो है इन्होंने एक रैली की, ठीक है। जनता उत्सुक उत्सुकता पूर्वक जो है देवीलाल का जो है इंतजार कर रही थी। देवीलाल जो है देरी से पहुंचे तथा जनता को जो है संबोधित किया। अब क्या हुआ भाई सुनो, उन्नीस सौ बयासी में जो है हरियाणा में जो है कांग्रेस की सरकार थी तथा उन्नीस सौ सतासी में जो है देवीलाल ने जो है जनता से यह वादा किया कि उनकी सरकार जो है बनने पर जो है किसानों को तथा व्यापारियों को जो है ऋण माफ कर देंगे। समझ में आया? यानी कि इन्होंने बोला कि अगर मेरी सरकार बनती है, है ना, तो हम जो है किसानों और व्यापारियों का जो ऋण है, जो उन्होंने कर्जा ले रखा है, उसे माफ कर देंगे, है ना। चुनाव चुनाव परिणाम आने पर जो है लोक शक्ति रूप लोक शक्ति रूप दल व उसके गठबंधन को जो है नब्बे में से छिहत्तर सीट मिली। मतलब पूरी टोटल सीट थी कितनी, नब्बे, जीतने के लिए कितनी चाहिए थी, पैंतालीस प्लस एक छियालीस, इन्हें मिली कितनी, इन्हें मिली छिहत्तर, और इनको खुद को, इनकी खुद की पार्टी को जो है साठ सीटें मिली। मतलब इन्होंने एक पार्टी जो थी उससे गठबंधन किया था, लेकिन इनकी खुद की पार्टी को किस, कितनी सीटें मिली, साठ सीटें प्राप्त हुई, साठ सीटें प्राप्त हुई। तथा चुनाव परिणाम के जो है तीन दिन बाद ही जो है देवीलाल यहां पर मुख्यमंत्री बन गए और अपना वादा पूरा करते हुए उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है पूरे पूरे ऋण जो है माफ कर दिए। मतलब अपना जो वादा किया था उन्होंने पूरे पूरे जो वादा है वो उसे पूरा किया। लेकिन हुआ क्या, अब हुआ यह कि उन्नीस सौ इक्यानवे में फिर से चुनाव हुए और उन्नीस सौ इक्यानवे में जब फिर से चुनाव हुए तो यहां पर क्या होता है, यहां पर जो इनका लोक शक्ति दल जो होता है ये फिर से जो है हार जाता है, यह हार जाता है फिर से, है ना। अब यहां पर क्या हुआ बेसिकली, यहां पर कहने का मतलब क्या है, इस उदाहरण से आपने क्या सीखा कि यहां पर जो जनता होती है इसे सरकार बदलने का जो है पूरा पूरा हक भी होता है। समझ में आ गया? जैसे आप चुनाव कर रहे हो, किसी को चुनाव करके जिता रहे हो, तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि हर पांच साल बाद जो है इलेक्शन होते हैं, चुनाव होते हैं, जिसमें जनता के पास पूरा पूरा ऑप्शन होता है कि जो सरकार चल रही है उसको हटाकर दूसरी सरकार लाई जाए। अगर वो सरकार अच्छा काम नहीं करती है तो क्या होगा यहां पर, तो यहां पर जो है दूसरी सरकार जो है लाई जाएगी, ठीक है। तो इस उदाहरण से जो है हमें यह प्राप्त होता है कि भैया जनता जो है, जनता जनार्दन है भाई, जनता के हाथ में ही सब कुछ है। अब यहां पर देवीलाल जी थे, उन्होंने अपना वादा पूरा किया, लेकिन फिर भी जो है जनता ने इन्हें पसंद नहीं किया। और जब फिर से चुनाव हुए, फिर से जो क्या होता है, फिर से जो है यहां पर उन्नीस सौ इक्यानवे में फिर से चुनाव होते हैं, तो यहां पर जो है इनकी जो इनके जो दल होता है लोक शक्ति दल, वो हार जाता है और कांग्रेस फिर से जीत जाती है। तो यहां पे कहने का मतलब क्या है, यहां पे कहने का मतलब यह है कि जनता को जो है अपनी सरकार को बदलने का भी यहां पे हक है। हर पांच साल बाद भाई इलेक्शन होते हैं और यहां पर पांच साल बाद जो है यहां पर जनता जो है चुनती है अपने नए नेता को। अगर उसे नेता पसंद आ रहा है तो वो फिर से जिता देगी, और अगर नेता पसंद नहीं आ रहा है तो वो नहीं जिताएगी। समझ में आया? जल्दी से बताओ हाँ या ना, फटाफट से।
आकाश बेटा को समझ में नहीं आ रहा तो एक स्टार्टिंग से देख लो, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। स्टार्टिंग से देख लो, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ, हाँ या ना? चलिए, आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। तो उन्होंने अपनी एक रैली निकाली और उस रैली का नाम मेरे को याद नहीं आ रहा, कुछ था उस रैली का, एक पूरी उन्होंने एक प्रचार किया था और यहां पर उन्होंने एक पूरे रैली को एक नाम भी दिया था, उस नाम आपकी बुक में दे रखा होगा, तो एक बार देख लेना, वो मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, दिमाग से उतर गया शायद। चलिए अब बहुमत की बात कर लेते हैं। अच्छा, यहां पर क्या होता है, आधी से अधिक सीटें जो है किसी राजनीतिक दल द्वारा जीतना ही हरियाणा विधानसभा चुनाव में जो है नब्बे सीट थी इनके पास, तो ये तो मैंने बता दिया आपको छियालीस सीट जीतने के लिए क्या चाहिए, बहुमत, है ना। छियालीस सीट में जो है किसी पार्टी को जीत हो जाएगी, लेकिन इनने कितनी जीत ली, इनने जो है आप बोल सकते हो करीबन जो है यहां पर देखो छिहत्तर से ज्यादा सीटें जीती और खुद की पार्टी ने इनकी, है ना, गठबंधन को अगर हटा भी दिया जाए तो खुद की पार्टी ने साठ से ज्यादा सीटें जीती, यानी कि उन्होंने अकेले ही जो है बहुमत हासिल कर ली। मतलब कहने का क्या है, जीत पार्टी कौन जीतती है, जिसके पास सबसे ज्यादा सीटें होती हैं, है ना। अब सीटों का मतलब भी बताऊंगा मैं आपको, बताऊंगा एक एक करके एक एक चीज बताऊंगा कि सीटों का मतलब क्या होता है। तो अभी से अभी के लिए समझो कि भैया यहां पर क्या है, आधी से ज्यादा सीटें, यानी कि मान के चलो सौ सीटें हैं तो जीतने वाली पार्टी को जो है पचास प्लस एक यानी कि इक्यावन सीटें जो है जीतनी पड़ेंगी बहुमत के लिए, ठीक है। और गठबंधन क्या होता है भाई, गठबंधन ये होता है, मान के चलो सौ सीटें हैं, है ना, और आपकी पार्टी ने जो है चालीस सीटें जीती, ठीक है, चालीस सीटें जीती, अब जीतने के लिए और कितनी चाहिए, बहुमत के लिए कितनी और चाहिए, तो ग्यारह और चाहिए। तो यहां पर ये जो पार्टी है जिसने चालीस सीटें जीती हैं, ये किसी एक ऐसी पार्टी को ढूंढेगी जिसके पास जो है ग्यारह सीटें होंगी और उसके साथ मिलकर जो है गठबंधन हो जाएगा। इसको बोलते हैं गठबंधन वाली सरकार, ठीक है। वैसे डिटेल में अभी नहीं बता रहा, बस इतना समझ लो गठबंधन ये होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र। प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र क्या होता है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी इसे इंग्लिश में बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं इंग्लिश में, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। अच्छा, यहां पर प्रतिनिधित्वात्मक का मतलब क्या है कि भैया आप जो हो ना अपने प्रतिनिधियों को चुनकर भेज रहे हो। प्रतिनिधि कौन है भाई, जिसको आप चुन रहे हो, ठीक है, जिसको आप चुन रहे हो वही आपका प्रतिनिधि हो जाता है। जैसे आपके क्षेत्र से जो है एमएलए की सीट के लिए बहुत से लोग खड़े होते होंगे, या फिर आपके क्षेत्र में ही एमपी की सीट के लिए बहुत लोग खड़े होते होंगे, आपने उन्हें वोट दिया। अलग अलग दल के लोग खड़े होते हैं भाई, कोई एमपी, कोई बीजेपी से, कोई कांग्रेस से, कोई आप से, ठीक है, इनसे अलग अलग नेता खड़े होते हैं। और आपके पास क्या है, आपके पास हक है वोट देने का, आप उन्हें वोट दोगे और अपने क्षेत्र से, अपने क्षेत्र से जो है जिता के भेजोगे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये कैसी कैसी एक कैसा लोकतंत्र है, तो ये प्रतिनिधित्वात्मक लोकतंत्र, यानी कि यहां पर आप अपने प्रतिनिधियों को जो है चुनकर भेज रहे हो, ठीक है। I hope आपको ये जो चीज है ये समझ में आ गई होगी। लाइक करते रहिएगा, एंड तक रुकना है, गारंटी से कहता हूं एक एक चीज समझ में आएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं, देखो आधुनिक काल में जो है अधिकतर लोकतंत्रों में जो है जनता अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से ही शासन करती है। समझ में आ गया। आज की हम बात करें तो जैसे भारत की ही नहीं, अगर हम दूसरे देशों की भी बात करें, चाहे वो यूरोप के बहुत सारे देश हो गए, चाहे वो अमेरिका हो गया, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो गया, चाहे कनाडा हो गया, यहां पर क्या होता है भाई, यहां पर वोटिंग सिस्टम है, चुनाव होता है। जैसे भारत में चुनाव होता है वैसे ही बाहर के देशों में भी चुनाव होता है, ठीक है। और चुनाव के माध्यम से ही वो है अपने शासन शासक को जो है चुनते हैं। जैसे हमने अपने शासक को चुना है, अभी के शासन कौन है भाई, तो केंद्र की हम बात करें, यूपी की, मैं यूपी का उदाहरण ले रहा हूं, तो केंद्र की हम बात करेंगे तो नरेंद्र मोदी हैं, और हम यूपी की बात करेंगे तो यूपी के शासक कौन है, तो योगी जी, ठीक है। क्लियर हुआ? उदाहरण से ही समझा करो, है ना, उदाहरण से जो है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है। चलिए, तो यहां पर ये सारी चीजें हो गई, ठीक है।
आ, हाँ, क्योंकि किसी भी बड़े समुदाय में जो है हर दिन समस्त जनता एक साथ बैठकर जो है समस्त निर्णय नहीं ले सकती, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया। भैया यहां पे क्या है कि भैया आपके आपके पूरे इलाके में जो है दस लाख की जनता है और दस लाख पे जो है एक बंदा जो है चुनकर जाएगा, यानी कि इस दस लाख की जो पॉपुलेशन है इस पर जो है एक एक बंदा जो है चुन के जाएगा। अब एक कॉन्सेप्ट बताता हूं, बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। हाँ, मैं निर्वाचन क्षेत्र का मतलब बताता हूं, है ना, कॉन्स्टिट्यूएंसी बोलते हैं, थोड़ा सुन लेना आपको समझ में आ जाएगा। मान के चलो बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा समझना क्लियर हो जाएगा, है ना। ये जो कॉन्सेप्ट है ना आपको आगे तक काम आएंगे। मान के चलो ये पूरा क्या है, ये पूरा हमारा केंद्र है, केंद्र है, पूरा देश है, केंद्र। केंद्र में क्या होता है, मान के चलो केंद्र, हमारी केंद्र सरकार जो है, अब इसमें क्या होता है, आपने सुना होगा पांच सौ पैंतालीस सीट है लोकसभा में। लोकसभा में कितनी सीटें हैं, पांच सौ पैंतालीस, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, कभी आपने सोचा है कि इसका मतलब क्या हुआ, पांच सौ पैंतालीस सीटों का मतलब क्या हुआ? हर जगह से जो है एक सीट पर कौन होता है, एक सीट पर जो है एक एक एमपी होता है, एक एमपी, एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुन के आता है, एक सांसद चुन के आता है। एक सीट का मतलब एक सांसद। और ये जो सांसद है कहां से चुन के आता है, तो आप लोगों के क्षेत्र से ही चुन के आता है। तो मैं बताऊं तो ये पांच सौ पैंतालीस जो सीटें हैं इसमें जो है हमारा पूरा देश विभाजित है। पांच सौ पैंतालीस सीटों का मतलब क्या है, तो ये है भाई निर्वाचन क्षेत्र। निर्वाचन क्षेत्र से हम बोलते हैं, तो जैसे हम बात करें पांच सौ पैंतालीस है तो ये पूरा जो देश है वो पांच सौ पैंतालीस निर्वाचन क्षेत्रों में जो है विभाजित हो जाएगा। निर्वाचन क्षेत्र मतलब कि इस इन इन क्षेत्रों से जो है लोग चुनकर आएंगे, एमपी चुनकर आएंगे। सबसे ज्यादा सीटें किसके पास हैं, तो लोकसभा की सबसे ज्यादा सीटें यूपी के पास, अस्सी से ऊपर है शायद, मतलब एक हाँ ऐसा ही फिगर है, अस्सी से ऊपर है। तो भैया ये किस अकॉर्डिंग जो है डिसाइड किया जाता है कि किस राज्य में कितनी लोकसभा की सीटें होंगी, तो जो है वहां की जो पॉपुलेशन है, वहां की जो जनसंख्या है उसके अकॉर्डिंग जो है डिसाइड किया जाता है। मान के चलो ये यूपी है, यूपी में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, तो सबसे ज्यादा सीटें किसके किसके पास होंगी, यूपी के पास। तो मान के चलो यूपी है, इसमें जो है मान के चलो दो करोड़ की पॉपुलेशन है, है ना, तो यहां पर कितनी होगी, यहां पर जो है हमने पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग वहां की जनसंख्या कितनी थी उसके अकॉर्डिंग जो है सीटें बांट दी, है ना। मान के चलो हमने यूपी को जो है हमने बोल दिया कि दस लाख पे दस लाख पे एक सीट, दस लाख पे एक सीट, मतलब जिस भी जगह का, जिस भी जगह की जो पॉपुलेशन दस लाख होगी उस पर जो है एक एक जो है सांसद चुन के आएगा, है ना। दस लाख पे एक सांसद चुन के आएगा, तो भैया दस लाख दस लाख दस लाख दस लाख, तो ऐसे कर करके जो है मान के चलो अस्सी सीटें निकल गई। मतलब मैं एक उदाहरण दे रहा हूं कि भैया आपने सुना होगा कि भैया आपके क्षेत्र में कौन है एमपी, तो मान के चलो आपके क्षेत्र में जो एमपी है वो मान के चलो अमित शाह है, गुजरात में हो आप, अमित शाह जो है आपके क्षेत्र के एमपी हैं। तो भैया यहां पर क्या, इसका मतलब क्या हुआ कि भैया आपके क्षेत्र में जो एमपी है ना अमित शाह जो चुन के गए हैं, तो वो करीबन दस से पंद्रह लाख जो पॉपुलेशन है उस पर एक, एक जो है एमपी चुन के गया है। तो ये जो एमपी चुने जाते हैं और जो एमएलए चुने जाते हैं, ये क्या चुने, कहां से चुने जाते हैं, तो आपका जो निर्वाचन क्षेत्र है वहां से चुने जाते हैं। तो जैसे हमने पूरे केंद्र की बात की तो केंद्र में जो है अलग अलग निर्वाचन क्षेत्र है, पांच सौ पैंतालीस, पांच सौ पैंतालीस जो है निर्वाचन क्षेत्र है ना, इनसे जो है अलग अलग जो है लोग चुन के आएंगे। वैसे पांच सौ तैंतालीस हैं, दो तो एंग्लो इंडियन वाली थी, तो पांच सौ तैंतालीस है, तो पांच सौ तैंतालीस सीटों पर क्या होंगे, चुनाव होंगे। और इन पर जो है अलग अलग पार्टी के अलग अलग दलों के जो है अलग अलग नेता आएंगे और चुनाव चुनाव लड़ेंगे, और अगर जो जीतेगा उसको जो है सीट मिलेगी, और जो सीट मिलेगी वो सीट कहां की होगी, तो वो सीधा जो है संसद की सीट होगी। समझ में आ गया? जल्दी से बताओ, हाँ या ना, फटाफट से बताओ।
है ना। तो ये होता है भाई निर्वाचन क्षेत्र का मतलब, मतलब निर्वाचन क्षेत्र जो एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर जो प्रतिनिधि खड़ा हो रहा है उसे आप चुनकर भेजोगे। तो यहां पर आप वही कह रहा है, आप देखो यहां पर वही बात बोली जा रही है कि देखो यहां पर है क्या कि हमारे देश में जो चुनाव होते हैं वो अप्रत्यक्ष रूप से होते हैं, डायरेक्ट नहीं होते। ऐसा नहीं है कि सारी जनता आके मिलके जो है निर्णय लेती है। भैया ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं। भैया 140 करोड़ लोग हैं, साथ में कैसे आएंगे, बैठेंगे कहां पर? तो हमने क्या किया, हमने बोला कि भैया एक क्षेत्र से एक काम करते हैं, 10 लाख पे एक बंदा खड़ा हो जाएगा। वो 10 लाख की जो पॉपुलेशन है वो कह रही है कि हमारे बिहाफ पर जो है ये बंदा जो है रूल करेगा, ये बंदा जो है संसद में जाके बैठेगा और ये हमारी परेशानियों को सुलझाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया भाई, हमने जो है पूरी की पूरी करोड़ों करोड़ों की जनसंख्या को हमने संसद में नहीं भेजा, हमने क्या किया, उन्हें जो है विभाजित कर लिया अलग अलग निर्वाचन क्षेत्रों में, और अलग अलग निर्वाचन क्षेत्रों से के अकॉर्डिंग जो है जो जिसको सीट मिलेगी, जो सीट जीतेगा, ठीक है, वो क्या करेगा, वो जो है संसद में जाके बैठ के नियम कानून बनाएगा, उन जनता के लिए काम करेगा जिसने उसे वोट देकर भेजा है, ठीक है। क्योंकि भाई इतने बड़े देश में इतनी जहां पॉपुलेशन ज्यादा है वहां पर जो है प्रत्यक्ष रूप से जो है चुनाव नहीं हो सकते भाई, है ना। सब आके कैसे करेंगे, सोच के देखो भाई, 140 करोड़ लोग जो है, मतलब मैंने मान, मान के चलो 140 में से 80 करोड़ लोग मान के चलो 18 साल से ऊपर के हैं, तो ये 80 करोड़ को बिठाओगे कहां पर, है ना। और 80 करोड़ में से एक एक लोगों से पूछोगे कैसे? तो ये यहां पर एक काम करो कि भैया एक काम करते हैं कि हाँ ठीक है, यूपी में 10 करोड़ की पॉपुलेशन है, तो यहां पर जो है 80 सीटें दे दो इन्हें, है ना, 10 लाख पर एक सीट, 10 लाख पर एक सीट, तो 8 सीट दे दो। ऐसा करके जो है यहां पर जनसंख्या के अकॉर्डिंग जो है, जनसंख्या के अनुसार जो है यहां पर सीटों का वितरण हो जाता है। इतना क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ, हाँ या ना? हाँ या ना? भाई इससे अच्छे से ना कोई बता नहीं सकता, है ना। तो आप अगर ढंग से सुन रहे हो ना तो एक एक चीज जो है समझ में आनी चाहिए, है ना। कोई बात नहीं बेटा, स्नेहा बेटा, आप ना रिकॉर्डेड देख लिया करो, वैसे भी मैं पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाने वाला हूं, है ना। एक एक चीज जो है यहां पर समझना थोड़ी सी, ठीक है। चलिए अब यहां पर पढ़ के देखो, आपको एक ही चीज समझ में आएगी, पूरी थ्योरेटिकल चीजें हैं ये। देखो आधुनिक काल में जो है अधिकतर लोकतंत्रों में जनसंख्या अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से जो है शासन करती है। जनसंख्या जो है यहां पर अपने जो प्रतिनिधि हैं उनके माध्यम से करती है। हम मतलब अपना प्रतिनिधि भेजेंगे, हम अप्रत्यक्ष रूप से जो है आप पर राज करेंगे, ठीक है। प्रतिनिधियों के माध्यम से ही जो है शासन करती है, क्योंकि किसी भी बड़े समुदाय में हर दिन समस्त जनता एक साथ बैठकर जो है समस्त निर्णय नहीं ले सकती। भाई कोई बहुत बड़ा राज्य है, उसमें उसमें सारी जनता एक साथ बैठकर कैसे निर्णय लेगी? तो इसलिए हमने क्या किया, हमने अपने जो है प्रतिनिधियों को भेजना शुरू कर दिया। साथ ही हर व्यक्ति के पास भी जो है सभी मुद्दों पर फैसला लेने के लिए जो है अपेक्षित समय एवं ज्ञान का होना संभव नहीं है। मतलब अगर कोई एक व्यक्ति है तो भाई एक बात बताओ, उसके पास यह भी तो हो सकता है कि उस पर ज्ञान ही ना हो, है ना। फैसला लेने के पास उसके लिए उतना ज्ञान ही नहीं है, उसको उतनी नॉलेज ही नहीं है, तो यह भी हो सकता है। तो हम क्या कर रहे हैं भाई, जिसको नॉलेज है उसको जिता के भेज रहे हैं। चुनाव से तात्पर्य क्या भाई, चुनाव से क्या तात्पर्य है यहां पर? तो यहां पर चुनाव से तात्पर्य बोला गया है कि चुनाव एक नियमित अंतराल पर जो है जनता द्वारा अपने प्रतिनिधियों को चुनने की एक प्रक्रिया होती है। बहुत ही सिंपल भाषा में बताया गया चुनाव क्या है भाई, कि भैया एक निश्चित समय में है, एक अंतरकाल पर, यानी कि पांच साल बाद जो है, हर पांच साल बाद क्या होगा, हम अपने प्रतिनिधियों को जो है चुनकर भेजेंगे।
अब यहाँ पे एक ही क्वेश्चन आ सकता है कि भाई पांच साल बाद क्यों? भैया ये भी तो होता है ना, पांच साल बाद वो क्या करेगा, पांच साल उसको समय दिया जाएगा कि तुम क्या करवाओ, विकास करवाओ। अब पांच साल में कुछ रिजल्ट नहीं आते हैं तो जनता के पास मौका है कि किसी दूसरे को जिताने का, ठीक है। चुनाव की आवश्यकता आवश्यकता जनता को अपनी पसंद के प्रतिनिधियों को जो है चुनने के लिए तथा उन प्रतिनिधियों को हटाने के लिए जो है जिन्हें जनता पसंद नहीं करती, चुनाव की आवश्यकता होती है। समझ में आ गया? इसके चुनाव का मेन मुद्दा क्या होता है कि भैया आपका जो मनपसंद प्रतिनिधि है उसको जिता के भेजो, या फिर आपको जो आपका प्रतिनिधि अभी अभी जो आपका है प्रेजेंट में जो सरकार है वो अगर अच्छा काम नहीं कर रही है तो उसको हटाने का भी यहां पर आपको मौका दिया जाता है। बस सिंपल सा है, ज्यादा इसमें कुछ है नहीं, ठीक है। चलिए, अच्छा यहां पर चुनाव है, किसका चुनाव, क्वेश्चन आता है भाई चुनाव किसका होता है, है ना। तो भाई यहां पर जो है चुनाव में जो है मतदाता कई तरह से जो है चुनाव करते हैं। किस तरह से चुनाव होते हैं भैया, चुनाव जो है किस तरह से मतलब चुनाव यहाँ पे किए जाते हैं उसकी यहाँ पे बात की जा रही है। तो देखो वे अपने लिए जो है कानून बनाने वाले का चुनाव कर सकते हैं। मतलब भाई कानून बनाने वाले का चुनाव मतलब भाई ये जो सांसद तुम चुनकर भेज रहे हो, जो संसद में जाएंगे यही तो कानून बनाएंगे तुम्हारे लिए। ये जो बिल पास होते हैं लोकसभा राज्यसभा में पास हो गए, राष्ट्रपति साइन कर देता है, फिर वो कानून बन जाता है, तो ये कौन करता है भाई? तो भाई जिन लोगों को आपने चुनकर भेजा है तो यही तो आपके आपका जो भविष्य है, पूरे देश का जो भविष्य है उसका निर्णय कौन ले रहा है? तो ये सांसद में जो संसद में जो लोग बैठे हैं यही तो ले रहे हैं, ये सांसद ही तो ले रहे हैं, ठीक है। चलिए, वे अपने लिए जो कानून बनाने का जो है चुनाव कर सकते हैं, वे सरकार बनाने और बड़े फैसले करने का जो चुनाव कर सकते हैं भाई, है ना। जो भी सरकार बनेगी, है ना, सरकार जो बनेगी उसका चुनाव कौन करता है? जनता करती है, है ना। और जो भी बड़े बड़े फैसले लिए जा रहे हैं उसका चुनाव कर सकते हैं भाई, है ना। और बड़े फैसले कौन लेता है? तो भाई जो सरकार जिनकी बनती है वही बड़े फैसले लेती है। वे सरकार और उसके उनके द्वारा जो है उसके द्वारा बनने वाले कानूनों का जो है दिशा निर्देश करने वाली पार्टी का जो है चुनाव कर सकते हैं। तो भाई बात सबकी एक ही है भाई, है ना। काम कौन करता है? सारे काम जो है सरकार करती है, है ना। और जितने भी काम सरकार कर रही है उसको चुनकर किसने भेजा है? तो सीधी सी बात है जो है जनता ने ही उसे जो है जनता ने, जनता जनार्दन है भैया, जनता ने ही उसे चुनकर भेजा है, ठीक है। तो भैया यहां पर चुनाव होता है, लेकिन यहां पर <laughs> चुनाव की जगह चुना लग जाए भाई। चुनाव का अगर तुम मतलब देखो, चुनाव का मतलब क्या है? चुनाव यहां पर आप चुन, चुन रहे हो किसी को, चुनाव मतलब किसी को चुनना बेसिकली, है ना। किसी को न्योता दे रहे हो भाई, किसी को चुन रहे हो कि भैया आप आओ, आपकी बहुत जरूरत है इस देश को और आप देश को चलाओ। समझ में आ गया? हाँ या ना? जल्दी से बोलो। चलिए आइए, I hope आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। चुनाव को जो है लोकतांत्रिक मानने के, के जो है आधार लोकतांत्रिक चुनाव के लिए जो है जरूर न्यूनतम शर्तें हैं। मतलब यहां पर किसी भी चुनाव को जो है आप लोकतांत्रिक चुनाव कैसे बोल सकते हो? अब जैसे भैया हम भारत की बात करें, भारत में तो एक प्रॉपर एक लोकतांत्रिक चुनाव होते हैं, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन भैया बहुत सारे ऐसे भी देश हैं जहां पर चुनाव होते हैं फिर भी वो लोकतांत्रिक नहीं है। जैसे भैया चाइना, हमारा हमारा पड़ोसी देश चाइना, अरे भैया एक ही तो पार्टी है, ऑप्शन ही एक है, और जो भी उनके अंडर में पार्टी काम करती है वो उनके दबाव में होती है। तो भैया आप पार्टी को तो वोट दे रहे हो, लेकिन सिर्फ एक ही पार्टी को वोट दे रहे हो, कम्युनिस्ट पार्टी को, है ना। तो ये चुनाव कैसे हुए? ये चुनाव लोकतांत्रिक तो बिल्कुल भी नहीं हुए, लेकिन चुनाव तो हो रहे हैं। तो भैया हर चुनाव जो होता है ना लोकतांत्रिक नहीं हो सकता, ये भी याद रखना। हमारी सबसे बड़ी सबसे बढ़िया एग्जाम्पल तो हमारा कौन है? हमारा जो चाइना हो गया, है ना, नॉर्थ कोरिया हो गया। नॉर्थ कोरिया में भी हर पांच साल बाद तीन साल बाद चुनाव होते हैं वहां पर भी, लेकिन वहां पर बनता कौन है?
वहां का वहां का जो तानाशाह जो है वो क्या करवाता है, वो चुनाव करवाता है, लेकिन कोई खड़ा ही नहीं होता उसके आगे, क्योंकि अगर कोई भी अगर खड़ा होगा तो वो मार देगा उसको। तो भैया चुनाव तो वहां पे भी हो रहे हैं, लेकिन किस तरीके से हो रहे हैं वो तो आपको भी पता है। तो ये किसी भी चुनाव को आप लोकतांत्रिक चुनाव क्या कब बोलोगे, तो ये मेन प्रश्न आता है। तो यहां पर थोड़ा सुन लो, देखो हर किसी को जो है मताधिकार प्राप्त हो और प्रत्येक मत का जो है समान मूल्य हो। पहली चीज क्या है, पहली शर्त क्या है भाई, हर किसी को जो है मताधिकार। हर किसी का मतलब ये नहीं है कि भाई हर किसी को, कोई दस साल का बच्चा जो है वोट डालेगा, नौ साल का, भैया ज्ञान की प्राप्ति जो है ऐसा माना जाता है वो अठारह साल की बात हो जाती है, अठारह प्लस है ना, अठारह या अठारह प्लस ऐसा माना जाता है कि आपके अंदर जो मेच्योरिटी है, है ना, जो एक होता है ना, एक बड़प्पन जो होता है वो आ जाता है, वो अठारह साल तक आ जाता है, आपको सही गलत की जो है नॉलेज हो जाती है। तो हमारे देश में क्राइटेरिया है और अलग अलग देशों में अलग अलग है। जैसे हम आजाद जब हुए थे तब ये इक्कीस प्लस था, इक्कीस या इक्कीस इक्कीस साल से ऊपर के, लेकिन अब क्या है, अब अठारह या अठारह साल से ऊपर के जो लोग हैं वो वोट दे सकते हैं। तो अठारह या अठारह साल के जो भी लोग हैं वो मताधिकार, उनको मताधिकार प्राप्त है, वो वोट डाल सकते हैं। उनका जो वोट की मत होगा वो समान होगा। समान का मतलब क्या, समान मूल्य मतलब अब भैया जो मुकेश अंबानी वोट दे रहा है और अगर एक झुग्गी झोपड़ी वाला वोट दे रहा है, उसकी जो वोट का मूल्य है वो समान होगा। ऐसा नहीं है कि भैया मुकेश अंबानी अरबपति खरबपति हैं तो उनकी जो वोट की वैल्यू है वो बहुत ज्यादा होगी और एक झुग्गी झोपड़ी वाला उसकी वोट की वैल्यू बहुत कम होगी। सबकी वोट की वैल्यू एक ही होती है, समान होती है, है ना। जो भी आम नागरिक है जो वोट करता है उन सबके वोट की जो वैल्यू होती है वो एक समान ही होती है। चलिए चुनाव में जो विकल्प उपलब्ध हो, सबसे बड़ी चीज है ना, जो चाइना में नहीं है कि भैया विकल्प जो है उपलब्ध होने चाहिए। अगर मान के चलो कोई चुनाव हो रहे हैं और सिर्फ एक पार्टी खड़ी हुई है तो ये काय का चुनाव भाई, काय का चुनाव, ये पार्टी जो जीतेगी आप वोट दो ना या मत दो, पार्टी तो एक ही जीतेगी। तो भैया यहां पर विकल्प भी होने जरूरी है। जैसे हम अपनी भारत की बात करें तो यहां पर अनेकों पार्टी खड़ी होती हैं, बीजेपी, आप, जैसे हम स्टेट लेवल की बात करें यहां पर सपा हो गई, बसपा हो गई, तमाम पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी हो गई, मतलब बहुत सारी पार्टी है, बहुत सारे लोग निर्दलीय खड़े हो जाते हैं। निर्दलीय का मतलब पता है क्या होता है कि मान के चलो उनके पास किसी पार्टी का सपोर्ट नहीं है तो खुद की पार्टी बना के जो है अकेले अकेले जो है सेल्फ खड़े हो जाएंगे वो, उसे हम निर्दलीय प्रत्याशी बोल देते हैं, निर्दलीय प्रत्याशी बेसिकली, है ना। तो जिनके पास किसी पार्टी का सपोर्ट नहीं है वो खुद से खड़े हो जाते हैं। तो भाई बहुत सारे यहां पर कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है, चुनावी जो प्रतिस्पर्धा जो है ना वो अलग ही लेवल की होती है, कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है भारत में, है ना। चुनाव नियमित अंतराल अंतराल के बाद होते रहे, मतलब ऐसा नहीं है कि भैया पांच, जैसे हमारे देश में क्या हर पांच साल बाद जो है चुनाव होते हैं, हर पांच साल बाद, हर पांच साल बाद जो है यहाँ पर चुनाव होते हैं, हमारे भारत की हम बात करें हर पांच साल बाद, है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये नियमित अंतराल से होते हैं, पांच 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 पांच, ठीक है। तो ये ऐसा ना है कि पांच साल बाद हो गए फिर दस साल चुनाव ही ना हो, बीस साल चुनाव ही ना हो, मतलब नियमित रूप से जो है चुनाव होने चाहिए, ठीक है। लोग जिसे चाहें वास्तव में जो है चुनाव उसी का हो, मतलब चुनाव उसी का होना चाहिए, लोग चाहें। ऐसा नहीं है कि भैया अभी देखा जाता है भैया वोटिंग पूल पे जो है लूट मार हो जाती है, मारपीट हो जाती है भाई, हैक कर लिया जाता है उसको, है ना, और सारे जो वोट होते हैं खुद के ही खाते में डाल लिए जाते हैं। तो ये चीजें ना हो, चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष ढंग से होने चाहिए, मतलब स्वतंत्र इन द सेंस कि वही चीज मैंने बताई, वो गलत काम होते हैं बेसिकली, है ना। चुनाव के टाइम पर आप देखते हो कितनी गलत हरकतें होती हैं भाई, यहाँ पर जो लोग होते हैं उन्हें पैसे दे देके बोला जाता है, है ना, कि हमें वोट दो, गुंडागर्दी की जाती है। जो प्रत्याशी बहुत मजबूत है तो वही और एक कोई पार्टी जो है बहुत कमजोर है तो उसको जो है मारपीट कर देते हैं, है ना। कोई बहुत सारे निर्दलीय व्यक्ति जो होते हैं खड़े होते हैं, उन्हें मारपीट कर दी जाती है, डरा धमका दिया जाता है, वो चुनाव से हट ही जाते हैं फिर, है ना। तो ये सारी जो चीजें हैं वो नहीं होनी चाहिए। तो ये जो है भाई भारत में है या नहीं है, आप अगर मतलब ईमानदारी से बताना कि ये सारी जो चीजें हैं भारत में है या नहीं है, तो भाई मैं कहूंगा कि पूरी तरह से बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हमारा भारत में, हमारा भारत का जो संविधान है वो यही कहता है। और फिर भी भाई अगर देखा जाए, अगर दूसरे हम देशों से कंपेयर करें तो हमारे भारत का जो चुनावी लोकतंत्र जो है वो बहुत ही ज्यादा जो है मजबूत है, ठीक है। जो इतना जो है आप समझ जाना, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ जल्दी से बताओ, हाँ या ना। चलिए आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बताएं, हाँ आगे बताते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। राजनीतिक प्रतिस्पर्धा, अब इसका मतलब क्या होता है भाई, प्रतिस्पर्धा क्या होती है? तो ये जैसे आप देखोगे ये जो ये जो मैं फोटो लाया हूं, ठीक है, ये क्या है भाई, ये राजनीतिक प्रतिस्पर्धा ही तो है। प्रतिस्पर्धा का मतलब होता है कंपटीशन, है ना। अब यहां पर होता क्या भाई, लोग जो है, लोगों को हक है चुनाव करने का। अब भाई ऐसा मान के चलो आ, मैं भी खड़ा हो गया, मेरे चार सा, सात के लोग हैं वो भी खड़े हो गए। अब भाई सबको लगता है कि जनता हमें वोट दे, हम जीते। तो ये क्या होता है भाई, ये कंपटीशन होता है कि हम जीत के जो है सरकार बनाएंगे और हम अगले पांच साल तक जो है देश को चलाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन होता है। तो आज के टाइम पर भी आप देख लोगे, चुनाव जब चुनावी टाइम जो आता है, है ना, उस टाइम पर भाई क्या क्या नहीं होता है, एकदम पूरी लहर चलती है, जैसे एक त्योहार होता है ना वैसे चलता है पूरा चुनाव, पूरा जो चुनाव का जो सीजन होता है, है ना। यहाँ पर जो है अलग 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 अनेक रैलियां होती हैं भाई, एक एक दिन में दस दस रैलियां होती हैं, है ना। उस टाइम पर भाई नेता नेताओं का जो वजन होता है वो घट जाता है, मतलब जो नेता आपके द्वार पर कभी दिखाई नहीं, है ना, वो जो है वोट मांगने जरूर आएगा आपके द्वार पर, है ना। वो जो है उस टाइम पर इतना भला मानस बन जाता है कि भाई इससे ज्यादा अच्छा इंसान तो दुनिया में कोई है ही नहीं, है ना। तो यहां पर कुछ इस तरीके की जो है प्रतिस्पर्धा देखने को मिलती है। यहां पर ऐसा नहीं है कि ये दोनों लड़ रहे हैं, ये लड़ नहीं रहे, है ना। यहां पर मतलब क्या दिखाया गया है कि भाई चुनावी स्पर्धा, कि भैया एक तरफ बीजेपी एक तरफ कांग्रेस, तो कौन जीतेगा, ठीक है। तो भाई थोड़ा सा यहां पर आ, समझाने के लिए लिख दिया था बस, ठीक है। चलिए तो हम बात कर लेते हैं भाई चुनावी प्रतिस्पर्धा के बारे में। तो चुनाव चुनाव का अर्थ राजनीतिक प्रतियोगिता या प्रतिस्पर्धा है ना। चुनाव का अर्थ ही यही है भाई। चुनाव का एक भाई यहां पर थोड़ा सा लिख लेना, यहां पर थोड़ा सा और करेक्ट कर लो कि लोकतांत्रिक चुनाव का सही अर्थ ही क्या है भाई। लोकतांत्रिक चुनाव का सही अर्थ ही क्या है, राजनीतिक प्रतियोगिता या फिर प्रतिस्पर्धा। अरे भैया यहां पर क्या है भाई, चुनाव में अनेक पार्टी खड़ी हो रही है, दस पार्टी बारह पार्टी, और आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, और अच्छे अच्छे लोग जो है खड़े हुए हैं, खराब भी खड़े हो रहे हैं। अब किसके ऊपर है, आपको आपके ऊपर है कि किसको आप वोट देते हो। और यहां पर होता क्या है भाई, यहां पर आपने देखा होगा पार्टियां जो होती हैं प्रॉपर प्रमोशन करती हैं भाई, अपने अपने घोषणा पत्र निकालती हैं, पता नहीं क्या क्या वादे कर देती हैं, हम ये कर्जा माफ कर देंगे, ये कर देंगे, सड़कें बन जाएंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, है ना। और कुछ पार्टियां जो होती हैं ऐसा नहीं है कि भैया झूठे वादे करती हैं, वो अपने वादे को पूरा भी करती हैं। तो यहां पर होता है क्या, लोग जब घोषणा पत्र पढ़ते हैं, जिसे इंग्लिश में मैनिफेस्टो बोलते हैं, तो उनकी घोषणाओं को देखते हैं कि भैया ये पार्टी जो है यहाँ पे ये करवाएगी। अब भाई यहाँ पे होता क्या है, देखो अगर मैं अगर बात करूं इंडिविजुअल लेवल की, एक सिंगल व्यक्ति की हम बात करें, है ना, एक सिंगल हम व्यक्ति की बात करें तो वो क्या कहता है भाई, उसका तो मानना ये होता है जैसे गरीब आदमी है, है ना, तो गरीब आदमी तो यही बोलेगा ना कि भैया उसे दो वक्त की खाना मिल जाए, है ना। अगर कोई व्यापारी है तो वो तो यही सोचेगा कि कि भैया क्या हो, हमारे लिए जो है जो व्यापार में जो चीजें हैं वो काफी नियमित हो जाए या फिर कुछ ऐसा हो जाए जिससे हमारे व्यापार को फायदा हो जाए। तो ये सब जो है अपने मतलब के लिए सोचते हैं भाई, देश के लिए बहुत कम ही लोग सोचते हैं भाई, है ना। जैसे हम इंडिविजुअल लेवल की बात करें, ठीक है, तो यहां पर निजी लेवल की बात करें, निजी निजी स्तर की हम बात करें, तो आप अपने बारे में सोचोगे भाई कि आप जिस क्षेत्र में उस क्षेत्र का भला हो जाए, ठीक है, तो वो उस हिसाब से जो यहाँ पर वोटिंग होती है। तो सरकार यहाँ पर जो अलग अलग दल होते हैं वो कोशिश करते हैं कि हर एक का जो इंटरेस्ट है, है ना, उसको जो है प्रोटेक्ट किया जाए, उसे बचाया जाए, ठीक है, ताकि जो है हमें वोट मिले, हम जीत जाए, ठीक है ना। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? चलिए, तो ये सारी चीजें हैं। तो देखो, यह प्रतियोगिता जो है दो रूपों में मुख्यतः दिखाई देती है, राजनीतिक पार्टियों के बीच में और उम्मीदवारों के बीच में, है ना, ठीक है। ये यहां पर हो गए। तो भाई देखो, अब यहां पर ये जो चीजें हैं, ये जो प्रतिस्पर्धा है, ये किसके बीच में होती है? ये दो लोगों के बीच में होती है। एक तो भैया राजनीतिक पार्टियां हैं भाई, राजनीतिक पार्टियां जो होती हैं, अलग अलग दल जो होते हैं भाई, बीजेपी, कांग्रेस, आप, है ना, जनता पार्टी, है ना, जनता दल हो गया, कम्युनिस्ट पार्टी हो गई, तो बहुत सारे ये क्या है भाई, ये बहुत सारे राजनीतिक दल हैं, है ना। और इनके अंदर क्या है भाई, इनके अंदर अलग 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 उम्मीदवार हैं भाई, है ना। और ये पार्टियां जो होती हैं ये अपने हर क्षेत्र पर जो है, जो भी निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, इनसे जो है अपने अलग अलग जो है उम्मीदवार उतारती हैं। भैया तुम चुनाव लड़ो, ऐसा आपने सुना होगा, इन्हें टिकट मिल गई, हमारे क्षेत्र से जो हमारे निर्वाचन क्षेत्र से इन, इन फलाने को टिकट मिली है, ठीक है। तो वो टिकट का मतलब क्या होता है कि यानी कि जो पार्टी है, जो पार्टी जो है, राजनीतिक पार्टी जो है, उसने अपना उम्मीदवार जो है उतार दिया है। जैसे बीजेपी से अलग उतरेगा तो उसी क्षेत्र से जो है आपका अलग उतरेगा, कांग्रेस का अलग उतरेगा। तो इनमें क्या होता है, इनमें जो है जो है अलग अलग यहां पर आपस में चुनाव होते हैं और जिसको जो है ज्यादा वोट मिलते हैं वो जो है अपनी सीट ले जाता है भैया कहां पर, संसद में, ठीक है। समझ में आ गया? जल्दी से बताओ, या ना, फटाफट से बोलो, क्लियर हुआ या नहीं हुआ, जल्दी से फटाफट से। बहुत लंबा चैप्टर है, थोड़ा सा टाइम लगने वाला है इसमें अच्छा खासा। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं किसके बारे में, तो राजनीतिक प्रतिद्वंदिता की हानि। अब हाँ, ये जो प्रतिस्पर्धा जो है इसकी हानियां क्या है भाई? अब भैया हर चीज के फायदे भी होते हैं, तो मैंने अभी फायदे बताए आपको कि भैया इसके फायदे क्या होते हैं, राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के फायदे क्या होते हैं। तो पार्टियां जो होती हैं भले ही अपने मतलब के लिए कर रही हैं, लेकिन फिर भी भाई वो क्या करती हैं भाई, इसमें एट द एंड भला किसका होता है, जनता का ही होता है कि भैया जिसको अब जनता सपोर्ट कर रही है उसने कुछ अच्छे वादे किए होंगे, उसमें कुछ तो पूरे करवाएगा। मैं कहता हूँ सौ परसेंट नहीं, पचास परसेंट तीस परसेंट तो पूरे होंगे ना, कम से कम पूरे तो होंगे ना। तो इससे क्या होता है भाई, हेल्दी कॉम्पिटिशन रहता है, है ना। जैसे आप कुछ चीजों की मांग कर रहे हो कि सरकार नहीं करवाई, तो आगे जो सरकार आती है अगर वो काम करवाती है तो वो फिर से भी जीत सकती है भाई, अगर अच्छे काम करवाती है तो। तो ये चीज रहती है, तो ये चीज तो अच्छी है ना। जो भी सरकारें आएंगी वो अच्छा ही काम करवाने की कोशिश करेंगी ताकि अगली बार भी हम ही जीते, है ना। तो यहां पे हम बात करें अगर, तो इसकी हानियां भी कुछ होती हैं, कुछ हानियां क्या होती हैं तो उसके बाद में हम बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो पहले क्या है, इससे जो है हर बस्ती हर घर में बंटवारे जैसी स्थिति हो जाती है। अब यहां पर ये बहुत बड़ी समस्या है, ये तो आप लोग भी इस चीज को जानते होंगे, जैसे जो बच्चे मेरे गांव से बिलोंग करते होंगे, होता क्या है कि भाई जब चुनाव आने वाले होते हैं ना तो लोग जो है घर में बट जाते हैं, घर में मतलब घर परिवार में ही बट जाते हैं, ठीक है। आप किसी पार्टी का सपोर्ट करते हो भाई, भले ही वो पार्टी बहुत ही बेकार हो, लेकिन बस आपके दादा ने उस पार्टी को सपोर्ट किया था, आपके पापा ने उस पार्टी को सपोर्ट किया था, तो आप भी उस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हो, है ना। और जो दूसरा आपका जो है, आपका पड़ोसी जो है, वो भले ही आपका बहुत अच्छा दोस्त क्यों ना हो, अगर वो किसी और पार्टी को सपोर्ट कर रहा है तो मनमुटाव से हो जाते हैं। आपने देखा होगा घर परिवार में लड़ाई हो जाती है, मैं तो देखा अपने गांव में भाई घर घर में लड़ाई हो जाती है, घर के दो भाग हो जाते हैं चुनाव के टाइम पर। भैया अब यहां पर सीन क्या होना चाहिए कि भैया देखो तुम चाहे भले ही किसी भी पार्टी को सपोर्ट करते हो, लेकिन पर्सनल लेवल पर लड़ना नहीं चाहिए, रिश्ते नहीं तोड़ने चाहिए इसके चक्कर में, है ना। तो आप देखते हो भैया हर बस्ती हर घर में जो है बंटवारे जैसी स्थिति आ जाती है, क्योंकि कोई किसी पार्टी को सपोर्ट कर रहा होता है, किसी और पार्टी को सपोर्ट कर रहा होता है, ठीक है ना। पहली चीज ये हो गई। दूसरी क्या भाई, विभिन्न दलों के लोग जो है नेता एक दूसरे के खिलाफ जो है आरोप लगाते हैं, और अलग अलग दलों के जो नेता होते हैं क्या करते हैं भाई, एक दूसरे के बाद आरोप लगाएंगे भाई, है ना। उन आपने देखा होगा जब ये रैली चलती है तो भैया यहाँ पर एक जो नेता है भाई, बड़े बड़े नेता जो होते हैं, बड़े बड़े एमपी एमएलए की, प्रधानमंत्री तक की बात कर रहा हूं मैं, ये दूसरे नेताओं पर क्या लगाते हैं, आरोप लगाते हैं, उसने ये नहीं किया, उसने ये किया भाई, उस पार्टी ने पिछले चालीस साल तक राज किया भाई, क्या ही उखाड़ लिया भाई, क्या ही कर लिया, देश का विकास तो वैसे भी नहीं हुआ, है ना। फिर यहां पर जो दूसरी पार्टी का नेता होगा वो इस पार्टी पर निशाना साधेगा, तो यहां पर क्या होता है, यहां पर यहां पर निशाने साधना मतलब एक वो पूरा गेम स्टार्ट हो जाता है, वो, वो इस पर निशाने साध रहे हैं, वो इस पर निशाने साध रहे हैं, भाई सबको जो है एक दूसरे को टारगेट किया जाता है, ठीक है। चलिए ये चीज बहुत गलत हो जाती है एक लेवल के बाद, ठीक है। पार्टियां और उम्मीदवार जो है चुनाव जीतने के लिए जो है हर तरफ के जो है हथकंडे, धन और बल का प्रयोग करते हैं, ये बहुत गलत चीज है। आपने देखा होगा कोई बहुत ही आप बोल सकते हो बाहुबली काइंड ऑफ उम्मीदवार को टिकट मिल जाती है, और होता भी ऐसा है भाई। यहां पर एक, एक रिसर्च के अकॉर्डिंग जो है चालीस परसेंट से पचास परसेंट से ऊपर ऐसे जो लोग हैं उन्हें ऐसे टिकट मिल जाती है जिनके जिन पे जो है क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं भाई, है ना, रेप तक के चार्जेस हैं भाई उन पे, रेप मर्डर तक के चार्जेस हैं, ठीक है। तो यहां पर जो है बेसिकली ऐसे लोगों को जो है टिकट मिल जाती है, और फिर ऐसे लोग क्या करते हैं भाई, अपने बल के दम पर, है ना, बाहुबली होते हैं भैया, अपने क्षेत्र में चलती ज्यादा है उनकी, तो अपने बल के दम पर क्या करते हैं, जो प्रत्याशी बहुत ही कमजोर है, है ना, उसको जो है यहाँ पर डरा धमका डरा धमका कर जो है उसे बिठा दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर गुंडागर्दी की जाती है भाई, जो बूथ पोल जो होते हैं, है ना, बूथिंग पोल जो होते हैं, यहाँ पर वोट डाले जाते हैं, वहां पर जो है जाकर मशीन वगैरह जो है यहां पे कब्जा करके खुद ही अपने हिस्से में सारे वोट डाल देते हैं। तो ये सारी जो चीजें होती हैं ये, ठीक है, तो यहां पर जो है ये सारी जो चीजें होती हैं वो पार्टी के जो नेता होते हैं वो हथकंडे अपनाते हैं। अच्छा ठीक है, समाज सेवी और प्रबुद्ध लोग जो है इन्हीं कारणों से जो है चुनावी मुकाबले से दूर रहते हैं। अब यहां पर होता क्या है, अब यहां पर होता यह है कि इसी डर की वजह से ये सारी जो चीजें होती हैं, ये जो गंदी राजनीति जो होती है, इससे बचने के लिए जो अच्छे उम्मीदवार हैं, मतलब जो अच्छे मतलब जो समाज सेवी हैं, सच में जो है समाज का भला करना चाहते हैं, वो चुनाव से दूर रहते हैं। या हम ऐसे ही दूर हैं, हम ऐसे ही साधारण जीवन, उच्च विचार, ठीक है, तो ये सारी जो चीजें हैं हम इनसे दूर रहना चाहते हैं। तो भाई जो सच में अच्छे जो प्रतियोगी हैं, जो प्रतिद्वंदी हैं, जो सच में जो है समाज का भला करना चाहते हैं, वो जो है राजनीति से थोड़ा अपने आप को अलग ही रखते हैं, ठीक है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता के लाभ। अच्छा, इसके पहले हमने हानियां देख ली, अब लाभ के बारे में बात कर लेते हैं, लाभ क्या है। चलिए, तो इसके माध्यम से से ही जो है जनता लोगों की सेवा करने वाले राजनेता को चुन सकती है भाई, है ना। तो सबसे पहली बात तो ये भाई कि जो जैसे होता है ना कि हर पार्टी खड़ी हो रही है, कुछ पार्टी ये बोल रही है, कुछ पार्टी ये बोल रही है, तो यहाँ पे जो आम जनता होती है वो देखती है भाई किसमें हमारा फायदा ज्यादा है, तो उसी के हिसाब से वो डिसाइड करती है, निर्णय लेती है कि हमें किस पार्टी का जो है चुनाव करना चाहिए। तो इसमें जो है थोड़ी सी आसानता हो जाती है जनता के पास, है ना। राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता से जो है राजनीतिक दल और इसके नेता लोगों की जो है सेवा के लिए जो है बात होते हैं, है ना। तो भैया अगर तुम कुछ वादा कर रहे हो और उसको पूरा नहीं करोगे तो भैया पांच साल बाद तो फिर से चुनाव होंगे। यही तो खूबसूरती हमारे देश की, भाई पांच साल बाद फिर से चुनाव होंगे, और अगर तुमने अपने वादे पूरे नहीं किए तो यहां पर क्या होगा भाई, यहां पर जो है आपको क्या मिलेगा भाई, यहां पर जो है आपको हार का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको जो है जो वादे किए हैं आपने वो तो आपको निभाने ही पड़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बात कर लेते हैं। थोड़ा सा यहां पे छोटा हो गया है कीप करके, हम्म चलो ठीक है, चलो चलिए। अब होता क्या भाई यहां पर, अब भारतीय चुनाव प्रणाली, अब यहां पर मेन काम क्या है यहां समझ लेते हैं। अब तो देखो मैंने स्टार्टिंग में सारी चीजें आपको बता दी हैं, तो जो बच्चे स्टार्टिंग से मेरा लेक्चर देख रहे हैं ना उन्हें दिक्कत नहीं होने वाली। अब यहां पर सुनो कि भारतीय चुनाव प्रणाली कैसी है, किस तरह से जो है भारत में चुनाव होते हैं, तो उसको वह समझ लेते हैं थोड़ा सा, और ये आपको समझ में आ जाएगा। इसमें कुछ ज्यादा है नहीं क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में आपको इतना सारा बता दिया है। अब सुनो यहाँ पर प्रति पांच वर्ष बाद जो है चुनाव होते हैं, ये तो आपको पता है भाई, प्रति पांच वर्ष बाद जो है भारत में चुनाव होंगे। तो देखो भारत में जो है लोकसभा की बात करें हम और विधानसभाओं की बात करें और स्थानीय चुनाव की हम बात करें, ये तीनों की बात कर चुके हैं हम, है ना। इनमें क्या होता है, हर पांच पांच साल बाद जो है यहां पर क्या होते हैं भाई, आपको चुनाव देखने को मिल जाएंगे, मतलब पांच साल के जो अंतराल में जो है यहां पर आपको चुनाव देखने को मिल जाएंगे, है ना। और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको जो है हम आम चुनाव बोलते हैं, है ना, आम चुनाव बोलते हैं इसको हम। समझ में आ गया। चलिए उपचुनाव क्या होते हैं भाई, एक होता है आम चुनाव, आम चुनाव मतलब जो हर पांच साल बाद हो रहे हैं। अब हुआ क्या, मान के चलो कि पांच मेंबर है, मान के चलो उसमें पांच ही हैं, दो तो एंग्लो इंडियन है ना, पांच है। अच्छा एंग्लो इंडियन का मतलब जानते हो क्या होता है, एंग्लो इंडियन का क्या मतलब होता है? तो एंग्लो इंडियन एक ऐसे लोग थे जहां हमारा भारत जो है गुलाम था, तो अंग्रेज जो है भारत में आए और अंग्रेजों ने जो है भारतीय महिलाओं के साथ शादी की, है ना। तो उनके जो बच्चे हुए तो उन्हें क्या बोला गया, उन्हें जो है एंग्लो इंडियन बोला गया। तो इनके लिए जो है दो सीटें जो है रिजर्व रहती हैं, है ना, दो सीटें रिजर्व रहती हैं जो अब हटा दी गई हैं। अब जो है इन्हें हटा दी गई हैं, दो हज़ार उन्नीस में शायद संशोधन हुआ था, उसके बाद जो है ये सीटें हटा दी गई हैं। अब इन पे क्या होना है वो अभी निर्णय लिया नहीं गया, दो हज़ार चौबीस के चुनाव तक शायद हो जाए, लेकिन अभी जो है इन पर निर्णय नहीं लिया गया है। तो अभी दो सौ तैंतालीस ही सीटें हैं। अब मान के चलो दो सौ तैंतालीस सीटों पर चुनाव हुए, है ना, और यहां पर चुन के लोग आ गए। अब हुआ ये कि भाई एक साल हो पाई थी, मान के चलो एक साल हो गई थी, और एक साल बाद जो है यहाँ पर कोई तीन जो लोग थे, तीन लोगों की जो है डेथ हो जाती है। भगवान ना करे ऐसा हो, बस मान के चलो तीन लोगों की डेथ हो जाती है, या फिर वो इस स्थिति में है कि वो जो है अब यहां पर मेंबर नहीं रह सकते वो, है ना, मेंटली या फिर बहुत ज्यादा बीमार रहते हैं, कुछ भी हो सकता है। मान के चलो तीन लोग हैं, या तो उनमें से दो दो की डेथ हो गई, एक बहुत ज्यादा बीमार है, तो वो जो है यहां पर संसद में बैठ नहीं सकते। अब हो गया क्या भाई, है ना, अब यहां पर पांच लोग चुनकर जो आए हैं वो तो आम चुनाव, आम चुनाव से जो चुनकर आए हैं, आम चुनाव, है ना, जनरल इलेक्शन इंग्लिश में बोलते हैं, इंग्लिश में इसे जनरल इलेक्शन बोलते हैं। अब हुआ क्या भाई, अब यहां पर तीन लोग जो है यहां पर संसद में बैठ नहीं सकते, दो दो की डेथ हो गई है और एक जो है यहां पर बीमार है। अब क्या होगा, तो उस केस में क्या होता है, उस केस में जो है उपचुनाव होते हैं, है ना। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसे इंग्लिश में बोलते हैं बाय इलेक्शन। तो उपचुनाव में क्या होता है भाई, उपचुनाव में जो है आप बोल सकते हो कि यहां पर जो भी क्षेत्र से जो है कोई भी बंदा चुनाव लड़के आया था, है ना, जो कोई भी बंदा चुनाव लड़के आया था उस क्षेत्र में जो है फिर से चुनाव होंगे। क्यों? क्योंकि उस क्षेत्र में जो इंसान चुनाव लड़के आया था उसकी तो डेथ हो गई है या फिर वो बीमार है बहुत ज्यादा, तो वहां पर फिर से चुनाव होंगे। और यहां पर चुनाव के बाद क्या होता है भाई, चुनाव के बाद जो है यहां पर फिर से एक नया जो मेंबर होगा वो चुनकर आएगा, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम जो है उपचुनाव बोल देते हैं।
ठीक है। तो विद इन काइंड ऑफ क्या होता है, विद इन सिक्स मंथ होता है, काइंड ऐसे कुछ करके होता है, विद इन छह महीने के अंदर या जो, जो है यहाँ पर जो नेता जो है चुनकर आएगा। तो देखो यहाँ पर क्या है, कई बारी जो है सिर्फ एक क्षेत्र में ही चुनाव होते हैं, है ना, उसका उसके कुछ भी कारण हो सकते हैं, है ना। जो किसी सदस्य की जो है मृत्यु या इस्तीफे से खाली होता है, यानी कि मान के चलो या तो कोई बीमार बहुत ज्यादा है, है ना, वो स्थिति में है ही नहीं कि वो आके संसद में बैठ सके, और या फिर कोई किसी की डेथ हो गई है, या फिर किसी ने इस्तीफा दे दिया है, तो उस केस में जो यहाँ पर उपचुनाव होते हैं। तो दो चुनाव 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 दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है भैया हमारा आम चुनाव, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं जनरल इलेक्शंस, और यहाँ पर दूसरा हो गया भाई उपचुनाव, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं बाय इलेक्शन। तो दोनों को जो है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ, जल्दी से बताओ, हाँ या ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर चुनाव क्षेत्रों का जो है निर्धारण, है ना। यहाँ पर क्या होता है भाई, अलग अलग चुनाव क्षेत्रों का जो है निर्धारण भी होते हैं, यहाँ पर निर्धारित किए जाते हैं कौन कौन से चुनाव क्षेत्र हैं, जो जिसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। भैया हमने बताया था ना निर्वाचन क्षेत्र, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ है भाई, लोकसभा, विधानसभा तथा स्थानीय शासन की संस्थाओं के चुनाव के लिए जो है पूरे देश को अनेक क्षेत्रों में बांट दिया जाता है, और इन अनेक क्षेत्रों को हम क्या बोलते हैं, निर्वाचन क्षेत्र बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट, है ना, कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जैसे आप बोल सकते हो, इसे कॉन्स्टिट्यूएंसीज इंग्लिश में बोलते हैं इसे, है ना, कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है इसे इंग्लिश में नाम दिया जाता है। तो इसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में हम इसे बोलते हैं निर्वाचित क्षेत्र, ठीक है। <clears throat> तो कॉन्स्टिट्यूएंसी, कॉन्स्टिट्यूएंसीज बोलते हैं इसे इंग्लिश में, कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ठीक है। चलिए, तो देखो लोकसभा, विधानसभा तथा स्थानीय शासन की की संस्थाओं के चुनाव के लिए पूरे देश में, पूरे देश को जो अनेक क्षेत्रों में बांट दिया जाता है। हर चुनाव क्षेत्र में मतदाताओं की संख्या जो है काफी हद तक एक समान ही रहती है। मतलब जो होता क्या है भाई, होता यह है कि मैंने बताया था अभी आपको, अलग अलग निर्वाचन क्षेत्र में बांट दिया है, और इसमें होता क्या है कि जो जनसंख्या जो होती है वो उस आप बोल सकते हो उस पूरे क्षेत्र की या पूरे राज्य की जो है जनसंख्या, उधर वो क्षेत्र है उसकी जनसंख्या कितनी है उसके अनुपात में होती है, है ना। जैसे दस लाख, दस लाख, दस लाख, दस, तो दस दस लाख में हमने हर क्षेत्र को जो है बांट दिया, है ना। उसमें क्या होगा भाई, उसमें जो है एक, जैसे दस लाख पे एक सीट, ठीक है, तो दस लाख पे जो है यहाँ पर एक सीट जो है मिल जाएगी। तभी तो यहाँ पे क्या होता है, तभी तो यहाँ पे यूपी से जो है सबसे ज्यादा सीटें हैं, क्यों? क्योंकि यूपी की जनसंख्या बहुत ज्यादा है, ठीक है। चलिए यहां पे बा, बात कर लेते हैं आगे, आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र। अच्छा ये थोड़ा समझ लो आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र क्या है। अब सुनो यहां पर थोड़ा सा हुआ क्या भाई, हुआ ये कि जब हमारा देश आजाद हुआ तो ये आपको पता होगा हमारे देश में जो है जाति जो व्यवस्था थी बहुत बेकार थी। जाति व्यवस्था चलती थी हमारे देश में, अलग अलग जातियों में जो है अलग अलग लोग विभाजित थे, और जिसमें जो है जो पिछड़े हुए लोग थे भैया, इन्हें जो है जो भैया जहां पर गाय भैंस लोग पानी पीते हैं, है ना, वहां से जो है इन्हें पानी पिलाते थे ये लोग, है ना। इन्हें जो है गाँव में घुसने की परमिशन नहीं देते थे, पहले ही ढोल बजा दिए जाते थे कि भाई दलित आ रहे हैं, दलित आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो दलित थे, जो एस सी एस टी वगैरह जो थे, इनके साथ बहुत बेकार हुआ है। हम आजादी के पहले की बात करें और आजादी के बाद तक होता रहा है और आज भी होता है कई जगहों पर। ये सारी जो चीजें हुई, तो जब हमारा संविधान बना, जो हमारे संविधान निर्माता थे उन्होंने इस चीज को समझा, है ना, और इस चीज को समझा और उन्होंने बोला कि भैया हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है उन्हें मेन स्ट्रीम सोसाइटी जो है, हमारा जो समाज है, जो समाज की मुख्य धारा है, उससे जो है इस समाज को जो है जोड़ना पड़ेगा। अगर नहीं जोड़ा तो यहां पर समाज का जो एक बहुत बड़ा तबका जो है ना वो पीछे रह जाएगा।
तभी आप देखते हो कि भैया यहाँ पर क्या भाई लोकसभा राज्यसभा में जो है कुछ सीटें जो है यहाँ पर रिजर्व है, किसके लिए? S C S T S C S T के लिए जो है बहुत सारी सीटें जो है वो रिजर्व करी गई है ना, उन्हें जो है आरक्षण दिया गया है। आप देखते होगे स्थानीय स्थानीय लेवल की हम बात करें तो महिलाओं को भी एक तिहाई यहाँ पर क्या दिया गया भाई, एक तिहाई यहाँ पर आरक्षण दिया गया है, है ना। उसके अलावा यहाँ पर दलितों को भी जो है आरक्षण दिया गया है। तो ये जो बात है हमारे संविधान ने समझी कि भैया हमें क्या करना पड़ेगा, इन्हें समाज की मुख्य धारा से जो जोड़ना पड़ेगा, तभी क्या होगा, तभी हमारा पूरा देश जो है वो एक साल एक साथ चल पाएगा। तो यहाँ पर होता क्या है कि जो चुनाव होते हैं ना, लोकसभा की बात करूं, राज्यसभा की बात करूं, तो यहाँ पर जो चुनाव होते हैं बेसिकली कैसे होते हैं, तो यहाँ पर जो है कुछ जैसे कुछ चुनाव जो हो रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन जो दलितों की पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर अलग अलग सीटों जो है, है ना, अलग अलग सीटों में जो यहाँ पर इन्हें आरक्षण दे दिया गया है, ठीक है। और हाँ, आपका अब होमवर्क है, एक होमवर्क क्या है आपका, कमेंट्स में बताना कि दलितों में जो है एससी और एसटी के लिए जो है कितनी सीटें जो आरक्षित की गई हैं लोकसभा राज्यसभा में, आपको बताना है। लोकसभा में विधानसभा में जो है कितनी सीटें जो है आरक्षित हैं, आप बताना, आप लोकसभा में और राज्यसभा बताना है आपको, लोकसभा में और आपको बताना है यहाँ पर विधानसभा में कितनी सीटें जो है आरक्षित की गई हैं। ये आपका होमवर्क है और सबको जो है कॉमेंट्स में बताना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। चलिए, हमारे संविधान में जो है कमजोर वर्गों, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए जो है आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र की विशेष व्यवस्था का भी प्रावधान रखा गया है, है ना। ये प्रावधान है, क्यों रखा गया है? ताकि जो है पिछड़े जो लोग हैं जिनके साथ बहुत गलत हुआ है, है ना, उनको जो है हम समाज की मुख्य धारा से जोड़ें, ठीक है। अगर सो, सोच के देखो, अगर ऐसा नहीं होगा तो भैया एक बहुत बड़ा समाज जो है, है ना, जिसको जो है स्टार्टिंग से ही बहुत बुरा भला सुनने को मिला है, वो हमसे अलग हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये सारी जो चीजें हैं वो आपको याद रखनी है, है ना। और हमें इस चीज को और आगे बढ़ाना चाहिए वैसे देखा जाए तो, है ना। वैसे अभी क्या है कि अभी सीटें जो हैं यहाँ पर जो एमपी एमएलए चुनकर आएगा वो भले ही दलित आ सकता है, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी नहीं है कि भैया जो मंत्री आएगा चुनकर, मंत्री जो होगा कैबिनेट में मंत्री जो इतने मंत्री जो होंगे वो कैसे होंगे, वो जो है दलित होंगे, ऐसा अभी नहीं है, अभी ऐसा नियम नहीं आया। जैसे हम बेल्जियम की बात करें, उन्होंने तो भैया अपनी सीटों में डिवाइड कर दिया था। बेल्जियम की याद करो, बेल्जियम बेल्जियम की हम बात करेंगे, जैसे आप क्लास दसवीं में आओगे तो एक चैप्टर पढ़ोगे सत्ता की साझेदारी, उसमें देखोगे कि वहां पर जो है बेल्जियम सरकार जो होती है वो वहां पर डच और फ्रांस जो फ्रेंच भाषा बोलते थे उनका भी यहां पर अलग अलग सीटें बांट देती है कि इतने फ्रेंच, इतने डची भाषी होंगे, इतने फ्रेंच भाषी होंगे, है ना। तो आगे, आगे आप पढ़ोगे, लेकिन यहां पर अभी क्या, अभी के लिए जो है यहां पर जितनी भी सीटें हैं उसको जो आरक्षण कर दिया गया, उसको आरक्षित कर दिया गया किसके लिए, एससी एसटी के लिए, ठीक है, ताकि जो है इन्हें हम मुख्य धारा से जोड़ सकें, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और यहां पर आगे बात कर लेते हैं मतदाता सूची का निर्माण। अच्छा, अब मतदाता सूची क्या होती है? वोटर लिस्ट से बोलते हैं, आपने देखा होगा वोटर लिस्ट, है ना। वोटर लिस्ट से मतदाता सूची को क्या बोलते हैं, वोटर लिस्ट बोलते हैं। इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, कैसे कैसे होता है, कैसे कैसे क्या क्या होता है। तो देखो, लोकतांत्रिक चुनाव में जो है मतदान की योग्यता रखने वाले वालों की जो है सूची चुनाव से काफी पहले तैयार कर ली जाती है। तो आपने देखा होगा कि भैया एक पूरा वो आपके घर में आते हैं, जो जितने भी नेता वेता होते हैं ना, या फिर आप बोल सकते हो जिनके घर में जो जिनके घर में कोई चुनाव लड़ रहा है, तो वो आपके घर में आएंगे, आपका नाम देखेंगे कि भैया आपका नाम जो है वोटर लिस्ट में है या नहीं है, आपकी वोटर आईडी खुद ही बनवाते हैं, क्योंकि उन्हें पता है भाई, उन्हें पता क्या है कि भैया ये जो वोटर आईडी बन रही है तो कभी ना कभी जब ये वोट डालने लायक हो जाएंगे, है ना, या फिर आने वाले चुनाव में जब ये वोट डालेंगे तो ये हमें वोट देंगे, किसी और को देंगे, लेकिन एक वोट तो बन ही जाएगा, है ना। तो वो खुद से जो आपका, आपको कुछ करना नहीं है, आपको बस थोड़ा सा नाम वाम देना, आधार कार्ड देना है आपको, या फिर आपके पास वोटर आईडी भी नहीं है तो आपका आधार कार्ड या फिर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, उससे भी काम चल जाता है, ठीक है ना। चलिए, तो भाई लोकतांत्रिक चुनाव में जो है मतदान की योग्यता रखने वालों की जो है सूची चुनाव से पहले काफी पहले जो है तैयार कर ली जाती है, है ना। तैयार होती पूरी सूची, यानी कि कौन कौन जो लोग हैं, एक ऐसी सूची जिसमें लिखा होता है भैया कौन कौन जो लोग हैं वो वोट दे सकते हैं, ठीक है। इस सूची में जो है मत, इस सूची को जो है मतदाता सूची कहते हैं। क्या बोलते हैं? इसी सूची को हम मतदाता सूची बोलते हैं, यानी कि एक ऐसी सूची जिसमें ये पूरा मेंशन किया गया, उन लोगों के नाम लिखे गए हैं जो वोट डालेंगे, ठीक है। 18 है ना, यहाँ पे क्या हमारे देश में 18 वर्ष और उसके ऊपर की उम्र के सभी नागरिकों को जो है मताधिकार प्रदान किया गया है। सभी सक्षम मतदाताओं के नाम जो है मतदाता सूची में हो, यह व्यवस्था करना सरकार की जिम्मेदारी होती है। अब यहां पर क्या है भाई, यहां पर यह किसकी जिम्मेदारी होती है? यहां पर जो है सरकार की जिम्मेदारी होती है। तो आप किसी के ऑफिस जा सकते हो, कलेक्टर के ऑफिस चले जाओ, वहां पर आप पूरा डिटेल वगैरह भरोगे, फॉर्म भर दोगे, तो आपको जो आपके वोटर वोटर जो है वोटर लिस्ट में आपको नाम जो है आ जाएगा। और ये तो किसी भी तरह से हो सकता है भैया, है ना, क्योंकि भैया वोटर, जब वोट की बात है तो यहाँ पर आपकी कोई भी हेल्प कर देगा, ठीक है। चलिए, तो देखो हर पांच वर्ष में जो है मतदाता सूची का जो है पूर्ण नवीकरण किया जाता है। मतलब पांच साल बाद होता क्या, जैसे मान के चलो सत्रह साल के बच्चे हैं, है ना, अब वो अगले ना जो सत्रह साल के बच्चे हैं, या फिर आप बोल सकते हो तो तीन चार, हाँ तेरह साल के जो बच्चे हैं, है ना, अब चुनाव जब हो गए, अब पांच साल बाद जब चुनाव होंगे तो ये अठारह के हो जाएंगे, है ना। जब चुनाव जब होंगे अठारह के हो जाएंगे, तो ये हर पांच साल बाद क्या होता है, ये जो सूची होती है इसका पूरा नवीकरण किया जाता है। मतलब देखा जाता है कौन से जो नए लोग हैं, ये अपडेट पूरी की जाती है, सूची जो होती है पूरी अपडेट की जाती है, क्योंकि इस पूरे पांच वर्ष में जो है ऐसे कई सारे जो लोग होंगे वो वोट डालने लायक हो जाएंगे भाई, पंद्रह साल के, चौदह साल के, तेरह साल के, सत्रह साल के, ये सब जो है वोट डालने लायक हो जाएंगे अगले पांच साल बाद। तो पूरे जो सूची जो है इसको पुनः जो है बनाया जाता है। पिछले कुछ वर्षों से जो है चुनाव में फोटो पहचान पत्र की नई व्यवस्था लागू की गई है ताकि फर्जी मतदाता मतदान को जो है रोका जा सके। अब होता क्या भैया, है ना, यहाँ पर जो है काइंड ऑफ क्या होता है, आपका फोटो आइडेंटिफिकेशन भी होता है, ताकि इससे क्या ना हो, इससे जो है यहाँ पर कोई फर्जी वोट ना डाल दे। पहले ऐसा बहुत हुआ करता था भाई, पहले फोटो का आइडेंटिफिकेशन होता नहीं था, कोई भी जो है आके वोट डाल रहा है, पांच पांच छह छह वोट डाल रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है, फोटो आइडेंटिफिकेशन हो जाता है कि एक बंदे ने डाल दिया तो उसका फोटो जो है पहले से आइडेंटिफाई कर लिया जाएगा, और इससे क्या होगा, वो जो व्यक्ति है फिर से चुनाव, फिर से जो है वोट डालने ना आ सके, ठीक है। चलिए, उम्मीदवारों का जो है नामांकन, हमारे देश में जो है कोई भी मतदाता जिसकी उम्र 25 वर्ष से ऊपर या इससे अधिक होती है तो उम्मीदवार हो सकता है। तो ये हम यहाँ पे बात करें एमपी एमएलए के लिए, या फिर भाई आप यहाँ पर आप बोल सकते हो ये चुनाव, यहाँ पर प्रधानी के इलेक्शन लड़ना चाहते हो, है ना, पार्षद के इलेक्शन लड़ना चाहते हो, तो आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए भाई, 25 वर्ष से ऊपर, 25 साल से ऊपर की जो आपकी उम्र होनी चाहिए। तो आप जो है यहाँ पर क्या कर सकते हो, यहाँ पर जो आप <clears throat> उम्मीदवार का नामांकन भी भर सकते हो। मतलब एक पार्टी, या तो किसी पार्टी से जुड़े हुए हो या फिर आप निर्दलीय भी चुनाव लड़ सकते हो, ठीक है। अगर आप में दम है, आपको पता है कि भैया हाँ हम अगर खड़े होंगे तो जनता हमें वोट दे देगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या लिखा हुआ है, राजनीतिक दल अपने जो है उम्मीदवार जो है मनोनीत करते हैं। क्या करते हैं भाई, मनोनीत करते हैं भाई। राजनीतिक दल जो होते हैं, है ना, मनोनीत का मतलब क्या होता है भैया, पूरी एक घोषणा करते हैं किस चीज की, कि भैया हमारे आ, हमारे दल से, जैसे बीजेपी होगी, जैसे मान के चलो ये बीजेपी है, है ना, ये आप है, ये कांग्रेस है, है ना, तो यहां पे क्या करेंगे भाई, मान के चलो लोकसभा के चुनाव होने, मान के चलो एक बार को लोकसभा के चुनाव होने हैं तो कितनी सीटें हैं? 545 सीटें। तो ये 545 सीटों पे क्या करेंगे, है ना, ये जो बीजेपी होगी ये अपने 545 या 543 नाम देगी, है ना। यहां पर जो आप होगी, ये आप मतलब आम आदमी पार्टी, ये 545 नाम देगी अपनी पार्टियों की, ये कांग्रेस होगी। तो सब जो सारी जो पार्टियां, जितनी भी पार्टियां हैं वो अपने अपने उम्मीदवारों के जो है नाम मनोनीत करती हैं, ठीक है, जिन्हें जो है पार्टी का जो है चुनाव चिन्ह और समर्थन भी मिलता है, ठीक है, पार्टी का समर्थन मिलता है। आपने देखा होगा ना, टिकट मिल गई है ना, कि भाई उन्हें जो है बीजेपी की तरफ से इस क्षेत्र की जो है, इस निर्वाचन क्षेत्र की जो है टिकट मिल गई, आपने कई बार सुना होगा। तो टिकट क्या होता है, यानी कि वहां का जो आप उसे उस वो जो दल है ना, वो उस उम्मीदवार को क्या दे रहा है, परमिशन दे रहा है कि आप जो है इस निर्वाचन क्षेत्र से जो है हमारे लिए चुनाव लड़ोगे। तो इसका मतलब होता है टिकट मिलना, ठीक है। चलिए, तो ये यहां पर ये सारी चीजें होती हैं। और फिर क्या होता है भाई, जब इसके बाद चुनाव चिन्ह दे दिया जाता है, चुनाव चिन्ह किसके द्वारा दिया जाता है, तो हमारा जो इलेक्शन कमीशन है, चुनाव आयोग जो है, ये पूरे चुनाव पूरे चुनाव का प्रोसीजर जो होता है, है ना, पार्टियों को नाम देना, उन्हें उनको चिन्ह देना, तो ये सब काम किसका होता है, तो इलेक्शन कमीशन का होता है। ये हमारी क्या है भाई, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, है ना, संविधान ने बनाया है ऐसे, और इसके पास अलग ही ताकत है, ठीक है, ये सरकार से बिल्कुल अलग है, सरकार का हिस्सा है, लेकिन जो भी मतलब इस पर कोई किसी का दबाव नहीं होता ये, है ना, इंडिपेंडेंटली स्वतंत्र, ये ये स्वतंत्र एक बॉडी है बेसिकली, है ना, जो इंडिपेंडेंटली डिसीजन लेती है। चलिए, तो चुनावी अभियान जो है, अब चुनावी अभियान के बारे में बात कर लेते हैं। अब भाई चुनावी अभियान को आपने देखा होगा भैया, एकदम लहर होती है, है ना, एकदम त्योहार सा होता है जब चुनाव चल रहे होते हैं, तो आपको अलग ही इसकी वो पता चल जाएगी, मतलब सारे जो क्राइम्स वगैरह भी कम हो जाते हैं उस टाइम पर, क्राइम्स वगैरह बिल्कुल कम हो जाते हैं, क्राइम भी नहीं होते उस टाइम पर। उस टाइम जो ऐसे लोग जो है मर्यादा पुरुषोत्तम राम बन जाते हैं इस टाइम पर, तो जितने भी नेता हैं जो भैया बड़े ही गुंडैल हैं, बिगड़ैल हैं, सब जो है सीधे साधे बन जाते हैं, और सब ऐसे होते हैं झुके हुए होते हैं, सीधे उन्हें पैर दिखाई देते हैं, बस पैर छूते हैं वो सीधा आके, चाहे कोई भी हो। ऐसे टाइम पर भाई दलितों के यहाँ पर भी जा जाके खाना खाते हैं लोग, जहां पर भाई वो गए नहीं है, मतलब पांच साल में तो जाते ही नहीं, बस चुनाव के टाइम पे जाते हैं खाना खाने दलितों के यहाँ पर, ठीक है ना, तो मतलब वो दिखते भी नहीं है, अगर इलेक्शन जीत जाते हैं फिर तो पांच साल दिखेंगे ही नहीं। तो हमारे देश में जो है उम्मीदवारों की अंतिम सूची की घोषणा होने और मतदान की तारीख तारीख के बीच जो है आमतौर पर दो सप्ताह का आ, समय होता है। समझ में आ गया? यानी कि क्या होता है भाई, हमारे यहाँ पे जो उम्मीदवार को जो अंतिम सूची दी जाती है, अंतिम उम्मीदवारों की जो अंतिम सूची की घोषणा की जाती है, उसके बीच में प्लस मतदान के बीच में, यानी कि एक पार्टी जो है घोषणा कर रही है कि हम ये ये जो है मतदाताओं को उतार रहे हैं, सॉरी उम्मीदवारों को उतार रहे हैं, मैं कह रहा हूं मतदाता, उम्मीदवारों को उतार रहे हैं, उसके बीच में प्लस वोट, जब वोटिंग होगी, मतदान शुरू हो जाएंगे, उसके बीच में लगभग चौदह से पंद्रह दिन का जो है गैप होता है। उस पंद्रह दिन में जो है यहां पर क्या होता है भाई, बहुत ज्यादा यहां पर आप देखोगे रैलियां निकलती हैं, ठीक है। दो सप्ताह का जो है समय चुनाव का प्रचार के लिए जो है दिया जाता है, हाँ तो दो सप्ताह का लगभग है ना, चौदह से पंद्रह दिन का जो यहाँ पर समय दिया जाता है यहां पर सारी दलों को। इस अवधि में जो है उम्मीदवार व राजनीतिक दल के नेता मतदाताओं से जो है संपर्क करते हैं, चुनावी सभाओं में भाषण देते हैं और रैलियां निकालते हैं तथा अखबार और टीवी चैनल पर जो है चुनाव से जुड़ी खबरें खबरों, यहां पर आपने देखा होगा बड़ी बड़ी जो न्यूज चैनल्स वगैरह होते हैं भाई, है ना, यहां पर अलग अलग नेता को बुलाया जाएगा, डिबेट होगी, है ना, वो जो एक विपक्षी दल का नेता होगा, एक अलग अलग नेता आते हैं अलग अलग पार्टियों के, वो कुछ कहते हैं, वो कुछ कहते हैं, तो मुझे यहाँ पर यहाँ पर पूरा एक सीन दिखता है, पूरा एक मतलब एक लहर होती है पूरी, आपको हर जगह दिख जाएगी, अखबारों में दिख जाएगी, न्यूज चैनल्स में दिख जाएगी, सड़कों पर दिख जाएगी, सड़कों पर रैलियां निकलती हुई दिख जाएंगी, बड़े बड़े जो नेता हैं वो अलग अलग जगह जाकर जो है रैलियां करते हैं, तो ये सारी जो चीजें हैं वो होती हैं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आप बात कर लेते हैं भाई चुनावी चुनाव आचार संहिता। भैया आचार संहिता क्या होता है? आचार संहिता को हम इंग्लिश में बोलते हैं कोड ऑफ कंडक्ट। आचार संहिता को कितना क्या बोलते हैं हम? कोड ऑफ कंडक्ट बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है? देखो आपने ये भी सुना होगा, जैसे आपने अभी फ्रांसीसी क्रांति पढ़ा होगा, है ना, फ्रांसीसी क्रांति में होता है ना नेपोलियन संहिता, है ना, कोड ऑफ कंडक्ट बोलते हैं इसे, है ना। मतलब कोई भी जो प्रॉपर रूल्स रेगुलेशन जो होते हैं, है ना, प्रॉपर जो नियम कानून जो होते हैं वो फॉलो ही करने पड़ते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? आचार संहिता बोल देते हैं। मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर चुनाव से संबंधित जो भी कोड ऑफ कंडक्ट है, जो भी नियम कानून जो है वो आपको फॉलो करने हैं, उसकी बात हो रही है यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर हमारे देश की सभी राजनीतिक पार्टियों ने जो है चुनाव प्रचार की आदर्श आचार संहिता को जो है स्वीकार किया है। मतलब जितनी भी राजनीतिक पार्टियां होती हैं वो अपने दायरे में रहकर ही जो है प्रचार वगैरह करती हैं। मतलब ऐसा नहीं होता कि भैया आप कुछ भी कर रहे हो, ठीक है, पूरे जो कोड ऑफ कंडक्ट जो भी मतलब आपको ये करना है, होता है ना डूज और डोंट्स होते हैं, मतलब ये करना ये नहीं करना, तो उससे जो यहाँ पर यहाँ पर सारी जो हमारी राजनीतिक पार्टियां हैं वो क्या करती हैं, वो भाई जो है आदर्श आचार संहिता को जो है फॉलो करती हैं। मतलब ये जो चुनावी जो भी हथकंडे अपना रहे हैं, मतलब वो एक कहने की बात है कि हम क्या करेंगे, हम आदर्श चीजों को भी फॉलो करेंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि हम कुछ भी करेंगे बेसिकली, है ना। तो इसमें जो है उम्मीदवार जो है तथा पार्टियों को यह सब करने की जो है महानी चुनाव प्रचार में जो है किसी भी धर्म स्थल का प्रयोग ना हो, मतलब ये सारी जो चीजें होती हैं बेसिकली होता है ना कि काइंड ऑफ किसी आप धर्म को आहत नहीं कर सकते, किसी भी धर्म के नाम पर आप राजनीति नहीं कर सकते, तो ये होता है रियल में होता है, लेकिन वैसे मना होता है। मतलब ये जो हमारे आचार संहिता है इसमें इन सब चीजों को जो है करने से मना किया जाता है, ताकि जो है क्या ना हो, ताकि जो है कुछ दिक्कत ना हो, तब ताकि जो है स्वतंत्र रूप से जो है चुनाव हो सके। चलिए, सरकार जो है वाहन, विमान या कर्मचारी का जो है चुनाव प्रचार में जो है उपयोग नहीं कर सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती, है ना। सरकारी वाहन का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, है ना। और यहां पर आप विमान का, कर्मचारियों का जो मतलब सरकारी कर्मचारी उनका इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये क्या है भाई? तो ये जो है आचार संहिता ही है ना। उम्मीदवार जो है तथा पार्टी को ये सब करने की मनाही है। क्या क्या करने की मनाही है? देखो, उम्मीदवार और पार्टियों को जो है ये सब करने की मनाही क्या है? पहला है भाई चुनाव प्रचार में किसी भी धर्म स्थल का प्रयोग, आप किसी भी धर्म स्थल का प्रयोग नहीं कर सकते। पता चला भाई आप अपना चुनाव का प्रचार कर रहे हो, आप राम मंदिर का भी प्रचार कर रहे हो, है ना, तो ये नहीं कर सकते, बिल्कुल गलत है, है ना। और यहां पर दूसरा क्या है भाई, सरकार, सरकारी वाहन, मतलब सरकार का जो वाहन है, सरकार की जो प्रॉपर्टी है उसका जो है चुनाव में इस्तेमाल नहीं कर सकते। और क्या भाई, विमान, है ना, कर्मचारियों का चुनाव, ये सब नहीं कर सकते आप, कर्मचारियों का उपयोग नहीं कर सकते आप। चुनावी घोषणा के बाद जो है किसी मंत्री द्वारा जो है बड़ी योजना का जो है शिलान्यास नहीं किया जाएगा। अब ये भी बात है, है ना, ऐसा नहीं भाई जब चुनावी घोषणा हो जाती है, है ना, उसके बाद उसके बाद आप कुछ वो प्रचार वगैरह नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि आपने पहले अपना घोषणा पत्र दे दिया उसके बाद जो आप प्रचार कर रहे हो वो नहीं कर सकते आप, कोई नई नई योजना का जो है शिलान्यास नहीं कर सकते। मतलब सरकार जो है, मतलब एक बार चुनाव की घोषणा हो गई उसके बाद आप किसी भी प्रकार की जो है नई पॉलिसी नहीं, जो करंट में सरकार है, जैसे मान के चलो अभी कौन है, बीजेपी है, है ना, अब मान के चलो चुनाव की घोषणा हो गई, अब उसके बाद बीजेपी कुछ अलग ही क्या निकाल ली है, अभी जैसे बीजेपी जो है रूलिंग पार्टी है अभी, है ना, तो यहां पर क्या कर रही है बीजेपी, एक नई जो है योजना का शिलान्यास कर रही है कि भैया हम जो है ये एक बहुत अच्छी योजना निकाल रहे हैं, अब यहां पर चुनाव आने वाले हैं, है ना, तो इस चक्कर में क्या होगा, तो ये जो योजना का शिलान्यास जो है ये सरकार नहीं कर सकती। ये मतलब नियम है कि चुनाव से पहले जो आप किसी भी नई योजना को जो है यहां पर आप नहीं ला सकते, उसका शिलान्यास नहीं कर सकते, ये गलत है। ये किसके अगेंस्ट है, तो ये आचार संहिता जो है, ये कोड ऑफ कंडक्ट जो है इसके अगेंस्ट है।
ठीक है, चलिए, बड़े नीतिगत फैसले या लोगों को जो है सुविधाएं देने के वायदे, ये सब जो है नहीं कर सकते। ठीक है, मतदान और मतगणना चुनाव, हाँ अब बात कर लेते हैं मतदान और मतगणना की, है ना, इसकी बात कर लेते हैं। मतदान और मतगणना क्या होती है भाई? मतदान का मतलब होता है कि आप अपने वोट दे रहे हो, और मतगणना मतलब उनकी वोटों की काउंटिंग जो हो रही है। ठीक है, देखो चुनाव प्रक्रिया का जो है अंतिम चरण है, ये क्या है भाई? ये चुनावी प्रक्रिया जो है बस खत्म होने वाला चैप्टर हमारा, ज्यादा नहीं बचा, बस थोड़ा सा ही बचा हुआ है। चलो हाँ चलो, तो ये चुनावी प्रक्रिया जो है ना, ये क्या है भाई? ये अंतिम पड़ाव है। तो देखो चुनाव प्रक्रिया का जो है अंतिम चरण है। ठीक है, चलो एक मिनट रुक जाओ, है ना, ये अंतिम चरण है। मतदाताओं द्वारा जो है वोट देना और मतदान हो जाने के बाद जो है मतों की गिनती करना तथा विजयी उम्मीदवार को जो है घोषित करना। तो भैया यही होता है यहाँ पर, है ना। क्या होता है भैया, पहले आप वोट डालोगे, तो वोट डालने के बाद क्या होगा, वोटों की काउंटिंग होती है, कुछ समय का यहाँ पर अंतर होता है, पंद्रह से बीस दिन, अट्ठाईस दिन, चौबीस दिन लग जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वोटों की काउंटिंग की जाती है। मान के चलो टोटल जो वोट थे वो थे मान के चलो पांच लाख, है ना, पांच लाख वोट थे, है ना, यहाँ पे। और पांच लाख में से जो है आपको मान के चलो जीतने के लिए कितने चाहिए, मान के चलो आपको जो है दस पार्टी खड़ी हुई थी, पांच पार्टी खड़ी हुई थी, तो किसी को पचास हजार मिले, है ना, किसी को जो है चालीस हजार वोट मिले, है ना, किसी को एक लाख वोट मिले, है ना, किसी को दो लाख वोट मिले, है ना। तो यहां पर क्या होता है, यहां पे बेसिकली किसी भी पार्टी का वोट ज्यादा होगा। यहां पर वो नहीं है कि सबसे ज्यादा वोट किसको मिलेंगे, आधे से ज्यादा वोट मिलने चाहिए, ना ना ना, यहां पर अगर किसी पार्टी का जो है सबसे ज्यादा वोट होंगे वही जीत जाएगी, चाहे भले एक वोट ज्यादा क्यों ना हो, तो वही पार्टी जो है जीतती है। ठीक है, ज्यादा टोटल सीटों की हम बात करें उसमें आपको 50 परसेंट से ऊपर चाहिए बहुमत के लिए, लेकिन जब वोटिंग की बात आती है तो अलग अलग उम्मीदवारों को जो है जो सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं, चाहे भले ही एक वोट ज्यादा हो, दूसरा उम्मीदवार हो जो मान के चलो उसका 100 वोट है, आपके पास 101 वोट है, तो आप जीत जाओगे। तो ये सीन जो है वो होता है। ठीक है, तो यहां पर यह याद रखना। और हाँ एक चीज और है भाई, अब यहां पर एक चीज मैंने बता नहीं पाई शायद आपको, जब यहां पर क्या होता है, जब यहां पर पर्चा फाइल करने जाते हैं, आपने देखा होगा चुनाव चुनाव में जो पर्चा फाइल करने जाते हैं तो यहां पर एक चीज और होती है, यहां पर आपको जो है कुछ रकम देनी पड़ती है, है ना, कुछ चुनावी रकम देनी पड़ती है। जैसे मान के चलो दस हजार रुपये हो गया, तो वो क्या होती है बेसिकली वो रकम दी जाती है कि मान के चलो कि अगर आपको वोट कितने मिलते हैं आपको, अगर मान के चलो पूरे जो टोटल वोट है, मान के चलो छह लाख टोटल वोट थे, अगर उसका एक छठवां भाग मिलता है, है ना, मतलब एक लाख भी वोट नहीं मिलते, एक छठवां भाग ही आपको नहीं मिल पाता है, तो वो जो पैसे जो है वो आपको रिफंड नहीं किए जाएंगे। तो ये भी याद रखना, मतलब जब आप पर्चा भरने जाते हो ना तो एक सिक्योरिटी मनी होता है, है ना, वो जो है रखा जाता है अपने पास में इन केस भाई, है ना, अगर आपको एक एक बटे छह से कम वोट मिल रहे हैं, है ना, मतलब एक वन वन सिक्स भी वोट नहीं मिलते आपको, तो वो जो है पैसा आपका रख लिया जाएगा। अब इसका मतलब क्या है, रखने का मतलब क्या है इसका, तो यहां पर यह बताया जा रहा है कि भैया जनता जो है वो आप में इंटरेस्टेड नहीं है। ठीक है, तो ये बताने की कोशिश की जा रही है यहां पर कि आपने ठीक से कोई प्लानिंग नहीं की या फिर जनता ने आपको पसंद नहीं किया, तो इस वजह से जो है अमाउंट को कॉन्फिस्केट कर लिया, वो जब्त कर लिया। ठीक है, तो जब आप पर्चा फाइल करने जाओगे तो यहां पर आपको कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट भी देना पड़ता है, दस हजार रुपए का, बीस हजार रुपए का, तो ऐसे करके। ठीक है, चलिए आम चुनाव में प्रयास तो सभी निर्वाचन क्षेत्रों की जो है मतगणना एक ही तारीख पर होती है। मीडिया इसकी खबरें जो है पूरी विस्तार से दिखाती है। तो आपने देखा होगा भाई जब चुनाव के रिजल्ट आते हैं तो ये यहाँ पे आ, मीडिया वाले जो होते हैं कि भैया आज देखिए सबसे मजबूत रुझान जो है इस चैनल पर आएंगे, है ना। आपने देखा होगा एबीपी न्यूज, आज तक, पता नहीं कौन से तमाम न्यूज चैनल जो होते हैं वो क्या करते हैं भाई, वो जो है यहाँ पर अपना अपना प्रमोशन करते हैं कि ये हमारे चैनल की जो है ज्यादा टीआरपी है, ठीक है ना। चलिए, भारत में जो है चुनाव क्यों लोकतांत्रिक है भाई? भाई भारत में अब यहां पर एक क्वेश्चन आया कि भारत में जो चुनाव होते हैं ये लोकतांत्रिक क्यों, क्यों कारण है? तो मैंने बता दिया भाई भारत में तो लोकतांत्रिक है ही भाई, सारी जो चीजें फॉलो हो रही हैं, ठीक है। देखो, स्वतंत्र और ताकतवर निर्वाचन आयोग है हमारा, है ना। हमारा जो आयोग है निर्वाचन आयोग, यानी कि हमारा जो इलेक्शन कमीशन है वो स्वतंत्र है भाई, वो उसका उसके उस पर किसी का दबाव नहीं है, संविधान ने उसे बनाया है, है ना, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है वो, है ना। तो हमारे देश में जो है चुनाव एक स्वतंत्र और बहुत ताकतवर चुनाव आयोग द्वारा जो है करवाए जाते हैं। इससे जो है न्यायपालिका के समान ही स्वतंत्रता प्राप्त है। मतलब हमारे देश में जो है न्यायपालिका जो है, है ना, जो हमारे लोकतांत्रिक सरकार की तीसरी सबसे बड़ा पिलर, सब, तीसरा सबसे बड़ा खंबा है, है ना, उसके बराबर ही जो है इसे ताकत दी गई है। चुनाव आयोग की हम बात करें तो चुनाव आयोग जो है, चुनाव आयोग चुनाव की अधिसूचना जारी करने जारी करने से लेकर चुनावी नतीजों की जो है घोषणा कर तक जो है पूरे चुनाव प्रक्रिया जो है संचालन के हर पहलू पर जो है निर्णय लेता है। मतलब चुनाव से संबंधित कोई भी काम हो, ए टू जेड कोई भी काम होगा तो वो कौन करेगा भाई, तो वो जो है हमारा चुनाव आयोग ही करेगा, ठीक है। यहां पर जो ये आदर्श चुनाव संहिता जो है ये भी कौन लागू करवाता है, ये भी जो है हमारा चुनाव आयोग करवाता है कि आपको ये करना है ये नहीं करना, है ना। तो ये भी कौन करवाता है, हमारा चुनाव आयोग ही करवाता है। यह चुनाव के दौरान जो है सरकार को दिशा निर्देश मानने का जो है आदेश दे सकता है। चुनाव ड्यूटी पर जो है तैनात अधिकारी चुनाव आयोग के अधीन कार्य करते हैं। मतलब जो भी आपने देखा होगा कि जब भी वोटिंग वगैरह होती है तो बहुत ज्यादा पुलिस वगैरह फोर्स वगैरह लगी होती है, तो वो किसके अधीन काम कर रहे होते हैं, तो वो जो है हमारे चुनाव आयोग के अधीन ही काम कर रहे होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए दूसरा क्या है भाई, दूसरा है चुनाव में जो है लोगों की बढ़ती भागीदारी भागीदारी चुनाव प्रक्रिया की जो है गुणवत्ता को जांचने का एक और तरीका तरीका यह देखना है कि लोग इसमें कितने उत्साह से भागीदारी करते हैं या नहीं। अब आपने देखा होगा भाई जब पहली बार चुनाव हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन में, तो उस टाइम क्या हुआ था भाई, उस टाइम बहुत सारे लोग जो थे, बहुत सारे लोग जो थे बाहर के विदेशों के, उन्होंने देश का मजाक उड़ाया कि भैया कि भारत में तो पढ़े लिखे लोग नहीं रहते, है ना, इतना अनपढ़ों का देश है, मतलब ही नहीं पता वोट का मतलब क्या होता है। और जवाहरलाल नेहरू पर बहुत ज्यादा लोग हंसे थे, लेकिन उस टाइम पर जो आप विश्वास नहीं करोगे पचास परसेंट से ज्यादा वोटिंग हुई थी और पूरे पूरी दुनिया जो है चौंक गई थी। तो यहाँ पर यह भी देखा जाता है कि भैया जब चुनाव होते हैं ना तो लोगों की मतलब एक होता है प्रक्रिया जो आप बोल सकते हो प्रतिक्रिया जो होती है, है ना, क्या सी है भाई, उत्साह है या नहीं है, है ना, वो भी जो है यहाँ पर देखा जाता है। अगर चुनाव प्रक्रिया जो है स्वतंत्र और निष्पक्ष नहीं होगी तो लोग जो है इसमें भागीदारी करना जारी नहीं रखेंगे। मतलब अगर ऐसा हो रहा है कि भैया कुछ घपलेबाजी हो रही है तो एक ऑप्शन और होता है नोटा वाला, है ना, नोटा मतलब यहाँ पर जो है आपको क्या करना होगा बेसिकली, यहाँ पर जो है आप किसी को अगर वोट नहीं देना चाहते वो भी दे सकते हो, है ना। तो यहाँ पर जो है लोग जो है एकदम आप बोल सकते हो उत्साह से जो है यहाँ पर भागीदारी नहीं करेंगे अगर चुनाव जो है निष्पक्ष और स्वतंत्र रूप से नहीं हो रहे हैं तो, ठीक है। चलिए तो यहां पर बात कर लेते हैं आगे। अच्छा हाँ, अब ये देखो भारत में अमीर और बड़े लोगों की जो है तुलना में गरीब निरक्षर, निरक्षर मतलब जिनको जिनके पास जो है आप बोल सकते हो साक्षरता नहीं है, जो पढ़े लिखे नहीं है उन्हें हम निरक्षर बोलते हैं, है ना। गरीब, निरक्षर और और कमजोर लोग जो है ज्यादा संख्या में मतदान कर भारत में जो है मतदान का जो है स्तर यहाँ यहाँ तो स्तर यहाँ स्तर रहा है, यहाँ ऊपर गया है। पूर्व में जो है भारत में मतदान का स्तर जो है पचपन प्रतिशत था, पचपन से जो है बासठ प्रतिशत आ गया है। तो अभी जो चुनाव हुए थे उसमें जो है आप देखोगे पैंसठ परसेंट या फिर सत्तर परसेंट के बीच तक गया है और ये जो है बढ़ता जा रहा है। जैसे जैसे लोग पढ़े लिखे होते जा रहे हैं, लोगों में निरक्षरता निरक्षरता कम होती जा रही है, लोग जो है थोड़ा सा ऊपर उठ रहे हैं, तो वो वोट की वैल्यू समझ रहे हैं, है ना। अब यहां पर देखोगे जो परसेंटेज है, पहले पचास था, पचपन हुआ, साठ हुआ, सत्तर भी होगा, है ना, अस्सी भी होगा, ये धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। तो यहां पर भारत की हम बात करें, अमीर और बड़े जो लोग हैं ना, अमीर की तुलना में, अमीर और बड़े लोगों की तुलना में जो है गरीब, निरक्षर और कमजोर लोग जो है ज्यादा संख्या मतदान देते हैं। समझ में आ गया? यानी कि यहाँ पे बहुत अच्छी चीज है, पॉजिटिव चीज क्या है कि यहाँ पर जो हमारे गरीब लोग हैं, जो पढ़े लिखे नहीं है ज्यादा, उनकी संख्या ज्यादा है यहाँ पर एज कंपेयर टू अमीर लोग, तो ये चीज बहुत अच्छी है, ठीक है। वर्तमान में इसमें जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है, है ना। यहाँ पे अब क्या भाई, प्रेजेंट की हम बात करें, वर्तमान की हम बात करें, तो इस परसेंटेज में जो है काफी अच्छी खासी जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है। भारत में आम लोग चुनाव को जो है बहुत महत्व देते हैं, है ना। और स्पेशली सबसे अच्छी बात क्या है कि जो आम लोग हैं, जो आम जनता है ना, ये चुनाव को बहुत महत्व देते हैं। अगर हम कंपेयर करें जो बड़े बड़े अमीर लोग हैं, ये इतना महत्व नहीं देते, लेकिन आम लोग जो है ज्यादा महत्व देते हैं, है ना। उन्हें लगता है कि चुनाव के जरिए जो है वे राजनीति दलों, राजनीतिक राजनीतिक दलों पर अपनी अनुकूल नीति और कार्यक्रमों के लिए जो है दबाव डाल सकते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि भैया हम अगर जिस इंसान को जिता रहे हैं तो उस इंसान पर हम दबाव भी डाल सकते हैं अपना, कि आप ये काम नहीं करवा रहे हो। साल दर साल जो है चुनाव से संबंधित गतिविधियों में जो है लोगों की सक्रियता बढ़ती जा रही है। भारत में चुनाव से संबंधित किसी भी गतिविधि में जो है भाग लेने वालों का जो है प्रतिशत जहां उन्नीस सौ छियासी में आठ प्रतिशत था, आज जो है दो हज़ार चार में बत्तीस परसेंट रहा था। मतलब दो हज़ार चार का डेटा है, वहां पर जो है बत्तीस परसेंट रहा है। और आज के टाइम की हम बात करें तो भैया तीस से चालीस परसेंट जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं भाई, इन गतिविधियों में जो है भाग ले रहे हैं, मतलब उन्हें इंटरेस्ट आ रहा है, पॉलिटिक्स में जो है इंटरेस्ट आ रहा है, है ना। पहले बहुत कम था और साल दर साल जो है ये बढ़ता जा रहा है और ये कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक देश के लिए जो है बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है ना। चलिए बात कर लेते हैं अगला क्या भाई, अगला है चुनाव के नतीजे जो निष्पक्ष और स्वतंत्र। तो ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया था आपको, अगर आप पूरा पढ़ोगे तो भाई चुनाव के जो नतीजे आते हैं वो बिल्कुल ही क्या आते हैं, निष्पक्ष और स्वतंत्र आते हैं। आपने देखा होगा ये बहुत सारी जो कड़ी यहाँ पर सिक्योरिटी वगैरह लगी होती है, है ना, पूरी जो चीजें होती हैं, पूरा जो दामोदरार होता है वो किसके हाथ में होता है, चुनाव आयोग के हाथ में होता है। तो वो ये एश्योर करते हैं, मतलब मैं इक्का दुक्का की बात नहीं कर रहा, कहीं की जगह घपलेबाजी हो भी जाती है, लेकिन अगर मैं 99% की बात करूं तो यहां पर जो चुनाव जो होते हैं वो स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से ही होते हैं, ठीक है ना। चलिए तो ये यहां पर जो है आपको ये क्लियर हो गया होगा, आई होप ये सारी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी, ठीक है ना। चलिए तो भाई एक काम करते हैं भाई, ये चैप्टर जो है अब तो पूरा कंप्लीट ही हो गया है, आप थोड़ा सा पढ़ लेना एंड में, बाकी सारी जो चीजें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। और इसी के साथ क्या हुआ, हमारा जो प्यारा सा चैप्टर जो है वो समाप्त हो गया है, खत्म हो गया है पूरा चैप्टर। आई होप आपको सारी जो चीजें हैं ये बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। जल्दी से बताओ मजा आया नहीं आया, और कुछ भी समझ में नहीं आया तो एक बार फिर से वीडियो देख लेना, वहां पर जो है आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ जल्दी से बताओ, हाँ या ना, फटाफट से बोलो, हाँ या ना, हाँ या ना, बोलो बोलो बोलो, जल्दी से बोलो फटाफट से। क्लियर है? चलिए तो ये एंड करते हैं सेशन को। आई होप आपको ये सेशन जो है बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गया होगा। अब हम मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।